So hi everyone, welcome to our Exphub 9th and 10th channel. और मेरा नाम है प्रशांत, आप सब मुझे जानते होंगे, आप सब मुझे अपने Prashant bhaiya के नाम से भी जानते हो। तो आज का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट और स्पेशल लेक्चर मैं लेकर आ गया हूं। लेक्चर क्या है? लाइफ प्रोसेस। एक ऐसा चैप्टर जो कि इतने सारे बच्चे पूछ रहे थे, भैया यार लाइफ प्रोसेस इतना बड़ा चैप्टर है, इतना खतरनाक चैप्टर है, हमें पढ़ा दो, हमें समझा दो। कोई दिक्कत नहीं है, मैं आ गया हूं ना यहाँ पर। अब अगले दो घंटे के अंदर इस चैप्टर को ऐसे हम खत्म करेंगे कि तुम्हें सब कुछ समझ आ जाएगा। और मैं गारंटी भी देता हूं कि इस लेक्चर के बाद आपको कहीं से भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि ये जो लेक्चर है ये इनफ है। इसके बाद कहीं से भी पढ़ोगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये एक लेक्चर इनफ होगा लाइफ प्रोसेस के लिए। और आज एक स्पेशल चीज है, स्पेशल चीज ये भी है कि बायोलॉजी का यूट्यूब के ऊपर ही हमारा पहला लेक्चर है। मतलब इससे पहले यूट्यूब पे मैंने कभी बायोलॉजी नहीं पढ़ाई, नॉर्मली बायोलॉजी मैंने पढ़ाई हुई है, जो इन स्टूडेंट्स को मैं मेंटोर करता हूँ उनको पढ़ाई हुई है, बट सभी को यूट्यूब पे मैं पहली बार पढ़ाने जा रहा हूँ। तो लाइफ प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं, आरंभ करते हैं विद किससे भाई? जोश मीटर के साथ। जोश मीटर समझते हो क्या? पहली बार मेरा लेक्चर देख रहे हो? अगर पहली बार नहीं देख रहे तो जोश मीटर तो तुम्हें पता ही होगा। जब हम लेक्चर को शुरू करते हैं तो हम क्या पूछते हैं? जोश मीटर। सौ में से तुम्हारा जोश कितना है, जल्दी से फटाफट से कमेंट में बताओ कि भाई हंड्रेड में से कितना है हमारा जोश मीटर, कितना है, फटाफट से लिखे कितना है। हंड्रेड है, नाइन्टी फाइव है, कितना है, है? कितना है? पचास तो नहीं है, बीस तो नहीं है, दस तो नहीं है। अरे जोश बढ़ा ले यार, जोश बढ़ा ले। अब तू अपने Prashant bhaiya की क्लास में आ गया है, है ना? यहाँ पर जोश अंदर से बाहर निकल के आता है। मोटिवेटेड पूरी क्लास में रहेंगे, मजाक मस्ती में पढ़ेंगे और लाइफ प्रोसेस को ऐसे कर लेंगे, है ना। तो चलो यार फिर हम आरंभ करते हैं, ज्यादा देरी नहीं करते, क्योंकि क्या है ना, बहुत सारे लोग फिर बोलेंगे यार Prashant bhaiya यार आप टाइम बहुत वेस्ट करते हो, थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ाया करो। कोई दिक्कत नहीं है, अभी समझा देते हैं। बट देखो मैं मुस्कुरा तो रहा हूँ, बट मैं गम भी छुपा रहा हूँ। गम क्या है? इस चैप्टर को समझने के लिए आपको थोड़ा कंसंट्रेशन की जरूरत पड़ने वाली है, पहले ही बता देता हूँ, ठीक है। मतलब आपको कंसंट्रेटेड होकर मेरी सारी बातें आपको सुनते रहनी पड़ेंगी, आपका फोकस नहीं हिलना चाहिए, क्योंकि अगर आपका फोकस हिला तो ये चैप्टर ना थोड़ा ऊपर से निकलने लगेगा, ठीक है। तो बहुत फोकस्ड रहेंगे हर एक चीज पे। जहां पर मैं बोलूंगा ना कि ये चीज इंपॉर्टेंट है, उस इंपॉर्टेंट चीज को ध्यान से सुनना, क्योंकि यार पिछले दो तीन साल से आप जैसे स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं, मुझे पता है कि बोर्ड एग्जाम कहां से पेपर बनाता है, ठीक है। चाहे तुम सीबीएसई के हो, आईसीएसई के हो, एसएससी के हो, यूपी बोर्ड के हो, असम बोर्ड के हो, जम्मू कश्मीर बोर्ड के हो, फर्क नहीं पड़ता, सबके लिए ये चैप्टर आज मैं पूरी NCERT लाइन बाय लाइन आपको पढ़ाने वाला हूं। इसके बाद आपको NCERT वैसे भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं? देखो लाइफ प्रोसेस के अंदर बेसिकली चार ही चीजें होती हैं, न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन, यही चार चीजें। बट जितनी सिंपल दिख रही है उतनी सिंपल तो है नहीं, क्योंकि इसके अंदर हम बहुत डेप्थ में जाने वाले हैं, सबकी डेफिनेशन वगैरह सब कुछ आपको समझाता रहूंगा, टेंशन मत लो। सबसे पहले बात करते हैं कि लाइफ प्रोसेस होता क्या है। Prashant bhaiya ये तो बता दो, मतलब आप बात कर रहे हो लाइफ प्रोसेस, लाइफ प्रोसेस क्या है?
लाइफ प्रोसेस क्या होता है? जिंदगी जीने के लिए जो हरकतें करनी जरूरी हैं उनको हम बोलते हैं लाइफ प्रोसेस। क्या फोन चलाना एक लाइफ प्रोसेस है? नहीं। अगर तुम फोन नहीं चलाओगे क्या तुम जिंदा रहोगे? हाँ रहेंगे तो, है ना। वो अलग बात है भैया, थोड़े से गम में रहेंगे, दुख में रहेंगे, सोचते रहेंगे कि इंस्टा पे उसका रिप्लाई आया, व्हाट्सएप पे उसका मैसेज आया, वो हम सोचते रहेंगे। बाकी जिंदगी तो हम जी सकते हैं बिना फोन के, पहले भी लोग जीते थे। तो क्या फोन चलाना एक लाइफ प्रोसेस है? नहीं। तो लाइफ प्रोसेस क्या है? वो प्रोसेसेस जो कि असेंशियल हैं हमारी जिंदगी जीने के लिए। तो सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। The various basic function performed by living organism to maintain their life on this earth. जिंदगी जीने के लिए जो जो प्रोसेस की हमें रिक्वायरमेंट है वो क्या होती है हमारी लाइफ प्रोसेस। देखो आज के समय पर हम 2023 के अंदर जी रहे हैं, 2024 में तुम्हारा बोर्ड है, शायद 2025 वाले भी इसको देख रहे हो। जब भी तुम बोर्ड एग्जाम देने वाले हो, ये लाइफ प्रोसेस की डेफिनेशन तो कोई तुमसे पूछेगा नहीं, ठीक है। इतना आसान पेपर नहीं आता किसी बोर्ड में कि तुमसे पूछ ले what is life process, but हाँ तुम्हें पता होना चाहिए। आगे बात करते हैं लाइफ प्रोसेस में हम जिन चार चीजों के बारे में बात करने वाले हैं वो है न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन, है ना। इन चीजों को बहुत डेप्थ में बताऊंगा, एक एक की डेफिनेशन बताऊंगा। सबसे पहले हम ऊपर से समझ लेते हैं हो क्या रहा है। रेस्पिरेशन मतलब न्यूट्रिशन का मतलब है खाना खाना, मैंने खाना खाया, ठीक है। रेस्पिरेशन का मतलब क्या हुआ, उस खाने का ब्रेकडाउन करना, ग्लूकोज की फॉर्म में ब्रेकडाउन करा। उसके बाद क्या है, वो जो ब्रेकडाउन कर लिया ब्लड वगैरह के अंदर वो खाना मिल गया, उसके बाद उस खाने का ट्रांसपोर्ट करना, ट्रांसपोर्टेशन, और जो वेस्ट पार्टिकल है, जो वेस्ट मटेरियल है, उसको एक्सक्रीट करना, अपनी बॉडी से निकाल देना। यही चार फंक्शन है, इन्हीं चार फंक्शन को हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत सिंपल चैप्टर है, मजे आ जाएंगे पढ़ के, अगर तुम बस थोड़ा सा फोकस्ड पे रह लोगे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। पहले बता दो ये स्क्रीन की ब्राइटनेस ठीक है क्या? स्क्रीन की ब्राइटनेस ठीक है क्या बताएं? स्क्रीन की ब्राइटनेस एकदम ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत सही बहुत सही, सब कुछ क्लियरली विजिबल है, बहुत बढ़िया। चलो तो देखो ये चीजें मैं ज्यादा नहीं समझाऊंगा। दो प्रकार के अपने ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर। यूनिसेलुलर क्या होते हैं, जिनके एक सेल होते हैं, सिंगल सेल, जैसे कि अमीबा। अमीबा के बारे में बहुत पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो आज पढ़ा देंगे। और मल्टी सेलुलर क्या होते हैं, जैसे कि हम ह्यूमन बींग्स या फिर प्लांट्स। बस इतनी सी चीज है, इसके ऊपर हम डेप्थ में नहीं जाएंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। उतना ही पढ़ाऊंगा जितना तुम्हारी पूरी NCERT के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा पढ़ाऊंगा नहीं कि अच्छा ये भी पढ़ ले, वो भी पढ़ ले, वो भी पढ़ ले, जिसका कोई फायदा नहीं है। अगर तुम ओलंपियाड वगैरह की तैयारी कर रहे हो तो अलग बात है, बट अगर तुम बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे किसी भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये इनफ होता है, ठीक है। चलो बात करते हैं सबसे पहले न्यूट्रिशन की। न्यूट्रिशन होता क्या है? अब 90% लोगों को न्यूट्रिशन का मतलब पता है क्या लगता है? खाना खाना। तुम्हें भी ये लगता है न्यूट्रिशन मतलब खाना खाना? नहीं, ये नहीं होता। न्यूट्रिशन का मतलब समझते हैं, डेफिनेशन देखना बहुत ध्यान से। The process by which the living organism obtain and utilize food. ये देखो यहां पर गेम हो गया। और बहुत सारे बच्चे क्या डेफिनेशन लिख के आते हैं अपनी आंसर कॉपी के अंदर, nutrition is the process by which living organism obtain their food. भाई नंबर कट जाएंगे। ऑब्टेन एंड यूटिलाइज मतलब खाना खाना भी है और उस खाने को यूटिलाइज भी करना है, उस पूरे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिशन।
तो सबसे पहले न्यूट्रिशन की डेफिनेशन हम समझ चुके हैं, न्यूट्रिशन होता क्या है। अब न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट क्यों है, हम खाना खा ही क्यों रहे हैं, ये भी तो पूछ सकता है कोई, अगर किसी का मन करा और पूछ लिया कि अच्छा ये बता what is nutrition and importance of nutrition क्या है। तो तीन इंपॉर्टेंस होती है न्यूट्रिशन की। सबसे पहला एनर्जी मिलती है न्यूट्रिशन से, बॉडी के अंदर एनर्जी आती है। दूसरी बात ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, शायद बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिनकी अभी हाइट इंक्रीज हो रही होगी, किसकी वजह से हो रही है? क्योंकि तुम खाना खा रहे हो, खाना नहीं खाओगे कुछ भी नहीं होने वाला। उसके बाद क्या है, रिपेयर ऑफ डैमेज टिश्यूज, बहुत बार होता है ना, हाथ में लग जाती है, कोनी में लग जाती है, घुटनों में लग जाती है। मेरे साथ तो बहुत होता था बचपन में यार, मैं तो इतना गिरा हूं कि तुम्हें क्या बताऊं। तो जो भी है, तो ये तीन इनके मेन यूजेस होते हैं न्यूट्रिशन के। अब न्यूट्रिशन को पढ़ते हैं बिल्कुल डेप्थ में, डिटेल में, कि है क्या यार न्यूट्रिशन, है क्या चीज। चलो बिल्कुल डेप्थ के अंदर हम चलेंगे और न्यूट्रिशन को पूरी डेप्थ में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं न्यूट्रिशन कितने टाइप के होते हैं। दो प्रकार के हमारे न्यूट्रिशन होते हैं, ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक। क्लियर है? ऑटोट्रॉफिक क्या होता है? ये वो वाला ऑटो नहीं है जिससे तुम स्कूल जाते हो, वो वाला ऑटो नहीं है। यह ऑटो मतलब खुद से, ऑटोमेटिक, ऑटो, ऑटो मतलब खुद से। तो वो ऑर्गेनिजम्स जो कि खुद का खाना खुद बनाते हैं वो क्या कहलाते हैं? ऑटोट्रॉफिक। मतलब organism prepare their own food. और वो ऑर्गेनिज्म जो कि दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड होते हैं अपने खाने के लिए, उनको हम क्या बोलते हैं? हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। ठीक है, अब तुम बोलोगे भैया हमारे घर के अंदर तो हमारे मम्मी पापा भी खुद से खाना बनाते हैं, हम भी तो ऑटोट्रॉफिक में आ गए। अरे नहीं यार, ऐसा नहीं होता। इमेजिन करो तुम्हें आज सब्जी बनानी है आलू पालक की, तो तुम आलू लाए, पालक लाए, पानी लाए, नमक मिर्च लाए, लेके आए ना, तो वो जो आलू है वो क्या है? वो भी तो एक ऑर्गेनिज्म है। वो जो पालक है वो क्या है? वो भी तो एक ऑर्गेनिज्म है, प्लांट है ना। तो क्या तुम खुद का खाना खुद बना रहे हो? नहीं, तुम किसी और पे डिपेंडेंट हो, तो तुम क्या हो? हेटेरोट्रॉफिक। समझ गए इस बात को? समझ गए कि ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक में क्या डिफरेंशिएशन होता है? क्या इतनी चीज हमें क्लियर है? क्या ये हमें हाँ या ना में एकदम दिमाग के अंदर घुस चुकी है क्या? जल्दी बताएं, जल्दी बताएं चैट सेक्शन में, क्या ये हमें बिल्कुल क्लियर है? एकदम बढ़िया, बहुत सही। देखो फिर से बता रहा हूं कि हमें चैप्टर को हमारे दिमाग के अंदर घुसाना है। ये चैप्टर ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे सवाल इसके आते हैं। अगर तुम इस चैप्टर को ढंग से नहीं पढ़ोगे तुम अपने बहुत सारे मार्क्स गवा दोगे एग्जाम के अंदर। तो बिल्कुल फोकस्ड हो जाओ। अभी भी अगर तुम पूछ रहे हो ना नेहा कैसी हो, सुनैना कैसी हो, तो चैट्स पे पूछना बंद कर दो और फोकस यहाँ पर आ जाओ। ठीक है, क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। चलो अगला क्या है? Autotrophic nutrition. देखो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को समझ लेते हैं कि ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के भी दो टाइप हैं। न्यूट्रिशन के पहले दो टाइप, ऑटोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक। अब ऑटोट्रॉफिक के भी दो टाइप, कौन कौन से? सबसे पहला होता है हमारा कौन सा? Photosynthetic autotrophic nutrition. इसका नाम ही बता रहा है ये उस प्रकार का ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है जिसके अंदर फोटोसिंथेसिस हो रहा है। फोटोसिंथेसिस तो सबको पता है ना, नहीं पता तो आज पढ़ा देंगे, क्या दिक्कत है। ये है हमारा पहला फोटोसिंथेटिक क्या है, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। इसको हम बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे कि वो जो प्लांट होता है ना, प्लांट वो कैसे ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन करता है। कैसे वो फोटोसिंथेसिस की मदद से अपना न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, पूरी डिटेल में पढ़ेंगे। बट उससे पहले हम सेकंड नंबर का जो हमारा न्यूट्रिशन है वो पढ़ लेते हैं, जो कि है केमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। ये क्या होता है? इस न्यूट्रिशन के अंदर पता क्या होता है, इस प्रोसेस के अंदर जो ऑर्गेनिज्म होता है ना, वो केमिकल्स की मदद से अपनी एनर्जी बनाता है। मतलब वो बाहर से किसी और ऑर्गेनिज्म की मदद नहीं ले रहा है, वो खुद ही कुछ केमिकल्स की मदद से अपने लिए एनर्जी बना लेता है। इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, बस इतना समझ लो, जैसे कि कुछ नाइट्रोजन कंपाउंड्स होते हैं, उनको ब्रेक डाउन करके जो ऑर्गेनिज्म होता है ना, वो क्या करता है, वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर लेता है और वही केमिकल एनर्जी उसका फूड हो जाता है। क्लियर है? हाँ ना बोलो। इसका एक एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम के अंदर पूछा भी गया हुआ है। एग्जाम्पल क्या है? पल्पर सल्फर बैक्टीरिया। नोट करें, नोट करें, फटाफट नोट करें। एक नोटबुक लेकर बैठे हो नहीं बैठे हो? हाँ, तुम्हें कहानी सुनाने तो आया नहीं हूं मित्र, है ना, कि अभी Prashant bhaiya कहानी सुनाएंगे। अच्छा, एक बार एक लड़का था, पढ़ता नहीं था, दसवीं में फेल हो गया, उसके पापा ने उसे घर से बाहर निकाल दिया, बेचारा घर से बाहर इधर उधर भटके घूम रहा था। ऐसे ऐसी कहानी तो मैं सुनाऊंगा नहीं, तो मैं क्या कर रहा हूँ, तुम्हें पढ़ा रहा हूँ बेटा। तो क्या करो, एक नोटबुक पेन लेकर आ जाओ। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, इसको नोट कर लो। ये क्या है, ये किस प्रकार का बैक्टीरिया है जो कि केमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन करता है, केमिकल्स की मदद से बनाता है। ठीक है, क्लियर है? हाँ या ना बोलो, हाँ या ना बोलो यार, जल्दी फटाफट जोश के साथ हाँ या ना बोल। हाँ ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये मैंने क्या समझाया तुम्हें, केमोसिंथेटिक। अब वो जो मैं आपको पहले समझा रहा था ना, कौन सा फोटोसिंथेटिक वाला, उसको डीपली पढ़ते हैं। आ जाओ, पहले उसको डीपली पढ़ लेते हैं क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बार बार पूछा गया है। आ जाओ, प्लांट्स का जो प्रोसेस होता है ना, उसके लिए हमें चार इंग्रेडिएंट की जरूरत पड़ती है। ये जो हमारा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है ना, इसके लिए हमें चार इंग्रेडिएंट की जरूरत पड़ती है। जैसे कि अगर आपको कोई सब्जी बनानी है, इमेजिन करो वही आपको आलू पालक बनानी है, तो आप क्या बोलोगे कि यार देख, सबसे पहले मुझे आलू भी चाहिए, पालक भी चाहिए, और ये पानी भी चाहिए, मसाले भी चाहिए, ये सब चाहिए। तो वो क्या होगा, इंग्रेडिएंट। वैसे ही जब प्लांट को अपना न्यूट्रिशन चाहिए ना, तो उसको भी इंग्रेडिएंट चाहिए। चार मेजर इंग्रेडिएंट्स हैं, कौन कौन से हैं? सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड, CO2, ध्यान से देखेंगे, सबसे पहले क्या है, CO2। दूसरा क्या है, वाटर। वाटर कहां से आएगा? सॉइल से, सॉइल से वाटर आएगा ना। अगला क्या है, लाइट, सनलाइट। और अगला क्या है, क्लोरोफिल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लोरोफिल ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है। लीव्स का जो कलर है वो क्यों ग्रीन होता है? क्योंकि उसके अंदर क्या होता है, क्लोरोफिल, ग्रीन कलर का पिगमेंट। पढ़ा ही नहीं पढ़ा है? पढ़ा था, हाँ भैया पढ़ा तो था। अभी और डीपली समझ लेंगे। अब समझते हैं कि बेसिकली एक प्लांट के अंदर ये जो प्रोसेस है ना, ये होता कैसे है। तो आ जाओ, इसको बिल्कुल हम डिटेल में समझते हैं कि होता कैसे है प्रोसेस। तो ये है हमारी फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन, इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर के अंदर बार बार पूछी जा सकती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट भी कर लेना, इसके ऊपर स्टार बना लो, ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। होता क्या है देखो, आप समझना हो क्या रहा है ना, बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बहुत ध्यान से भी समझेंगे।
प्लांट है, प्लांट ने क्या करा, कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना उसको लिया, कार्बन डाइऑक्साइड को ले लिया। कहां से लिया? जो उसके लीव्स होते हैं ना, लीव्स, उसके ऊपर कुछ पोर्स होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, स्टोमेटा। क्या कहते हैं? स्टोमेटा। अभी समझा दूंगा स्टोमेटा क्या होता है, टेंशन मत लो। CO2 ले ली, उसके बाद क्या करा, सनलाइट आई, ऊपर से आई सनलाइट, सनलाइट की आई लीफ के ऊपर पड़ी, लीफ के अंदर क्या है, लीफ के अंदर क्या है, क्लोरोफिल। याद आ गया, क्लोरोफिल। हाँ, तो उस क्लोरोफिल ने क्या करा, सनलाइट के साथ मिक्सचर हो गया, वो दोनों मिक्स हो गए। और उसके बाद एक चीज की और जरूरत पड़ती है जो कि है वाटर, फिर वाटर भी आ गया। जब ये चारों चीजें मिली ना तो इन्होंने मिलके क्या बनाया, ग्लूकोज। क्या बनाया, ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या होता है, C six H twelve O six. और उसके साथ साथ कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स भी बाहर निकले और ऑक्सीजन भी निकला। ठीक है, ये होती है हमारी फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में जब भी पूछी जाए तो बैलेंस्ड ही लिख के आना। ये बैलेंस्ड रिएक्शन है पूरी की पूरी। I hope ये आपको क्लियरली दिख रही है, I hope ये क्लियरली दिख रही है, जल्दी बताएं, दिख रही है, क्लियर है? ये है फोटोसिंथेसिस। ये बैलेंस्ड लिख के आना एग्जाम के अंदर। बैलेंस के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यार ना बहुत बार ऐसा होता है कुछ टीचर आपके नंबर काट लेते हैं अगर आप अनबैलेंस्ड रिएक्शन लिख के आते हो तो। तो इसी वजह से आपको जो पहले चैप्टर में मैंने बैलेंसिंग सिखाई थी ना, वो देख लेना, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो ये समझ गए। अब एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान से समझ लेना जो कि एग्जाम के अंदर पूछी जाती है। ये देखो, ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये जो आपके प्लांट्स होते हैं ना, वो तो ग्लूकोज को स्टार्च के फॉर्मेट में स्टोर करते हैं, स्टार्च के फॉर्मेट में, ठीक है। और जो आपके एनिमल्स होते हैं ना, जैसे कि हम ह्यूमन बींग्स, हम किस फॉर्मेट में स्टोर करते हैं, हम स्टोर करते हैं ग्लाइकोजन के फॉर्मेट में, ग्लाइकोजन के फॉर्मेट में, ठीक है। तो जो प्लांट होते हैं वो तो ग्लूकोज को किसमें स्टोर कर रहे हैं, स्टार्च में, और हम किसमें कर रहे हैं, ग्लाइकोजन में। क्या क्लियर है, क्या क्लियर है? बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है कि प्लांट किस फॉर्म में स्टोर करते हैं और जो ह्यूमन है वो किस फॉर्म में स्टोर करते हैं, ये याद होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। चलो और डिटेल में बढ़ते हैं, और डिटेल में बढ़ते हैं। अब समझते हैं कि फोटोसिंथेसिस रिएक्शन हो क्यों रही है, है क्या। अगर क्वेश्चन आ गया तो एक्सप्लेन फोटोसिंथेसिस रिएक्शन, तो मैं क्या लिख के आऊंगा, समझ लेते हैं। तीन स्टेप होते हैं, ध्यान से समझना। देखो पहला स्टेप क्या है, absorption of light energy by chlorophyll. मैंने आपको बताया था ना, ग्रीन कलर का पिगमेंट वो क्या कर रहा है, अब्सॉर्ब कर रहा है सनलाइट को। पहला पॉइंट क्लियर है, हाँ या ना? हाँ या ना बोले यार, एकदम बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। Conversion of light energy into chemical energy. और वो जो लाइट एनर्जी थी वो आई और वो केमिकल एनर्जी में बदल गई। अब उस एनर्जी ने क्या करा, वो जो वाटर मॉलिक्यूल्स थे ना H2O, उसके वाटर मॉलिक्यूल्स को उसने तोड़ दिया। किसमें, हाइड्रोजन में, ऑक्सीजन में तोड़ दिया भैया। किसमें ब्रेक डाउन कर दिया, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में। क्लियर है, क्लियर है। फिर एक चीज और थी, क्या, कार्बन डाइऑक्साइड। अब कार्बन डाइऑक्साइड आई और कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन हो गया। रिडक्शन समझते हो, मैंने आपको पढ़ाया था रिडक्शन, रिडक्शन ऑक्सीडेशन, याद आ गया पहले चैप्टर के अंदर, याद आया कुछ? तो कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन हुआ और वो क्या बना देती है, कार्बोहाइड्रेट, मतलब कि ग्लूकोज। ये सारी चीजें मिलकर क्या बनाती हैं, ग्लूकोज।
समझ गए? क्लियर है? हुआ क्या? सनलाइट आई, सनलाइट को ट्रैप कर लिया, सनलाइट की जो एनर्जी थी उसको केमिकल एनर्जी में बदला, उस केमिकल एनर्जी की मदद से जो मॉलिक्यूल्स थे वाटर मॉलिक्यूल्स उनको तोड़ा, और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड भी आ गई, जिसकी वजह से हमारा पूरी रिएक्शन कंप्लीट हो गई और ग्लूकोज बन गया। आया ना? आया ना? बोल यार जल्दी जल्दी बोल, क्या क्लियर है? नोट डाउन कर लो, मैं एक मिनट पानी पी लेता हूँ, जल्दी बताओ। ठीक है, ये समझ गए प्रोसेस। अब हम समझते हैं कि भैया वो जो गैस आ रही है ना, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन गैस बाहर जा रही है, वो प्रोसेस कैसे हो रहा है? वो प्रोसेस कैसे हो रहा है? लीव्स की वजह से। लीव्स के ऊपर एक ओपनिंग होती है जिसको कि हम बोलते हैं स्टोमाटा। अभी दिखा देता हूं, अभी दिखा देता हूं। स्टोमाटल पोर्स ये होता है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि यार देखो एक चीज मैं बता देता हूं, इसका सवाल भी बार-बार पूछा जाता है। स्टोमाटल पोर्स क्या होते हैं? एक ओपनिंग होती है, टाइनी पोर्स होते हैं लीव के ऊपर, जहां से गैस का एक्सचेंज होता है। तो स्टोमाटल पोर्स के देखो दो फीचर्स हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान से देख लेना। पहला फीचर है ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन क्या होता है किसी को पता है? किसी को पता है ट्रांसपिरेशन क्या होता है? याद आ रहा है? नाइन्थ के अंदर कुछ पढ़ा था ट्रांसपिरेशन, नहीं आ रहा? समझा देता हूं। ट्रांसपिरेशन होता है removal of excess of water. क्या है? क्या है? रिमूवल ऑफ वाटर। जो भी एक्सेस ऑफ वाटर है ना, उसको जब लीव्स के ऊपर से रिमूव करा जाता है इन दी फॉर्म ऑफ क्या? वाटर वेपर। किसकी फॉर्म में? इन वाटर वेपर। किसके अंदर? Water vapour. इसको मैं लिख रहा हूं डब्ल्यू, क्या लिखूं? वाटर और वेपर, डब्ल्यू वी, डब्ल्यू वी, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, आप अपनी भाषा के अंदर नोट कर लेना कि वो जो पानी है ना उसको वाटर वेपर की फॉर्म में बाहर निकाला जा रहा है। क्या हुआ ये? ट्रांसपिरेशन, ठीक है। अब तुम पूछोगे भैया एक्सेस ऑफ वाटर आया कहां से? अरे मेरे दोस्त, अभी फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन पड़ी थी ना, उसके अंदर वाटर भी तो निकला था, याद आ गया? हाँ, तो वही तो पानी बाहर गया है यार। दूसरा फीचर क्या है इसका? दूसरा फीचर है exchange of gases during photosynthesis, ये तो पता ही है। देखो कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, ऑक्सीजन बन रही है, तो वो जो ऑक्सीजन बन रही है ना वो बाहर जा रही है, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आ रही है, तो वो एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा है। अब एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डायग्राम तुम्हें दिखाने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से समझना, ये डायग्राम बार-बार पूछा जाता है। आ जाओ, आ जाओ भाई, ये देखें, ये दिख रहा है क्या? स्टार मार्क कर लेंगे। ये दिख रहा है क्या? पीडीएफ कहाँ मिलेगी भैया? पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, बट हाँ टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए टेलीग्राम वगैरह पे ही मैं दे दूंगा, तो वो जरूर ज्वाइन कर लेना। आ जाओ, अब देखो ये सवाल क्यों पूछा जाता है, क्योंकि यह है हमारा प्यारा प्यारा नन्ना मुन्ना स्टोमेटा। अब स्टोमेटा ना दो प्रकार का होता है, एक होता है स्टोमेटा ओपन्ड और एक होता है स्टोमेटा क्लोज्ड, ठीक है। अब एक क्लोज्ड और ओपन्ड क्या होता है समझते हैं। पहले तो आप इसका पूरा ना बहुत प्यारे तरीके से इसका डायग्राम समझने की कोशिश करो। ये डायग्राम आप थोड़ी बहुत प्रैक्टिस भी कर लेना, इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो आपका ऊपर का ये जो पार्ट है ना, ये वाला पूरा ये जो पार्ट है, ये क्या है, ये है आपके एपिडर्मल सेल्स। क्या है ये आपके एपिडर्मल सेल्स। थोड़ा सा और जूम इन कर लेता हूँ। ये है आपके एपिडर्मल सेल्स। और ये जो आपके छोटे छोटे आपको दिख रहे हैं ना, ये ये जो आपको दिख रहे हैं, ये पता है क्या है, ये है आपके गार्ड सेल्स। क्या है ये आपके गार्ड सेल्स, ठीक है, ये है गार्ड सेल्स। अब जैसे ही पानी आपके गार्ड सेल के अंदर आता है ना, तो गार्ड सेल्स ना आपके फूल जाते हैं। जैसे ही वो फूल जाते हैं तो आपका स्टोमेटा ओपन हो जाता है, और जब गार्ड सेल से पानी निकल जाता है ना तो आपका स्टोमेटा क्लोज हो जाता है। तो सवाल आया गया है कि जो ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा होती है ना, वो कैसे होती है, कैसे हुई? गार्ड सेल की मदद से। गार्ड सेल में पानी आया तो क्या हुआ, ओपन हो गया, गार्ड सेल से पानी गया, क्लोज हो गया, सिंपल। अब देखो इस गार्ड सेल के अंदर ही ये पोर होता है जिसको हम कहते हैं स्टोमेटल पोर्स, ठीक है। ये बहुत सिंपल डायग्राम है, बार बार ये डायग्राम पूछा जाता है, तीन नंबर के सवाल में भी आ जाता है। बस इतने याद रखना, गार्ड सेल की मदद से ही हमारा ओपनिंग एंड क्लोजिंग हो पाती है। क्या क्लियर है? जल्दी बताओ, स्टोमेटल ओपनिंग एंड क्लोजिंग समझ आ गई क्या? जल्दी बताओ। अच्छा ये भी चीज याद रखना, यहाँ पर जो आपको ग्रीन पिगमेंट दिख रहे हैं ना, यहाँ पर ये ग्रीन पिगमेंट ये वही है, क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल है, ठीक है। ये डायग्राम NCERT के अंदर भी है, तो इस डायग्राम को याद तो जरूर कर लेना। I hope ये क्लियर हो गया होगा, हाँ या ना? आगे बढ़ते हैं। चलो थोड़ा लंबा चैप्टर है तो मैं ट्राई करूंगा कि मैं नॉर्मल स्पीड में पढ़ाऊं, मैं बार बार चीज़ों को रिपीट नहीं कर पाऊंगा। तो अगर आप इसकी वीडियो देख रहे हो तो हाँ आप थोड़ा ना मतलब बैक करके वापस से देख सकते हो, अगर आपको कोई चीज़ एक बार में समझ नहीं आ पाती तो। बट मैं एक चीज़ बोलूँगा कि बहुत सारे बच्चे तो ना टू एक्स पे लेक्चर को देखते हैं, दो हम तो भैया डबल स्पीड पे देखेंगे, ये मत करना है ना। लेक्चर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, वन एक्स पे देख लो या वन पॉइंट फाइव एक्स पे देख लो, उतना बहुत है। चलो opening and closing of stomata मैंने आपको समझा ही दिया, ये दोनों पॉइंट्स मैंने आपको एकदम क्लियरली आपको समझा दिए। I hope एक बार इनको पढ़ भी लो, ये दोनों मैंने आपको अभी अभी समझा दिए हैं। क्लियर है? क्लियर है? चलो आगे बढ़ा जाए। अब अब क्या है आगे, एक मिनट देख लेते हैं अब क्या है आगे। अब हम पढ़ रहे हैं फोटोसिंथेसिस इन डेजर्ट प्लांट। ये तो भैया हमारे हो गए नॉर्मल प्लांट। अब डेजर्ट में क्या होता है ना, बहुत गर्मी होती है। अब डेजर्ट में इतनी ज्यादा गर्मी होती है ना, जिस वजह से पानी भी बहुत कम होता है। तो डेजर्ट वाले जो प्लांट होते हैं ना, वो कैसे बनाते हैं यार खाना, कभी सोचा है? वो भी फोटोसिंथेसिस से ही बनाते हैं, बट उनका प्रोसेस अलग होता है। कैसे? वो क्या करते हैं ना, दिन के टाइम पे जब दिन है, बहुत ज्यादा धूप है, उस टाइम पे जो सनलाइट है ना उसको कैप्चर कर लेते हैं, क्लोरोफिल के अंदर केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करके अपने पास रख लेते हैं, ठीक है। उन्होंने सनलाइट को अपने पास रख लिया। अब अगर वो अपनी स्टोमेटल पोर्स को ओपन करेंगे, अगर उन्होंने स्टोमेटल पोर्स को ओपन करा तो क्या होगा, तो जितना भी पानी है वो तो इतनी ज्यादा धूप की वजह से पानी तो निकल जाएगा और स्टोमेटल पोर्स बंद हो जाएंगे, क्योंकि स्टोमेटल पोर्स किसकी वजह से खुलते हैं, पानी की वजह से खुलते हैं ना, और वहां पानी तो नहीं है। तो वो क्या करते हैं, वो सनलाइट को कैप्चर करके रखते हैं और अपने जो स्टोमेटल पोर्स है ना उनको ओपन नहीं करते, उनको बंद रखते हैं।
फोटोसिंथेसिस को प्रोसेस को ही नहीं करते, बट जैसे ही सनसेट होता है, रात का समय, तो वो क्या करते हैं, अपने पोर्स को ओपन कर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं और ऑक्सीजन को बाहर छोड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो वो इस प्रोसेस को कब परफॉर्म करते हैं, रात को। सनलाइट दिन में कैप्चर कर लेते हैं और रात को पूरे प्रोसेस को करते हैं। I hope ये क्लियर हो गया होगा, I hope ये क्लियर हो गया हो गया होगा। जल्दी बताएँ, जल्दी बताएँ। एक तो बोल बोल के ना इतना गला वो हो जाता है, क्या बताऊं मैं तुम्हें भाई, बहुत ज्यादा। एक दो बार तो ऐसा हो जाता है कि मतलब आवाज़ ही नहीं निकल रही, बट फिर भी क्या करें, लेक्चर लेने, तुम्हें भी पढ़ाना है, जेई को भी पढ़ाना है, नीट को भी पढ़ाना है, क्या कर सकते हैं, काम है। ठीक है, क्लियर है क्या? <clears throat> Clear है क्या, बताएं। डन। अब हम बात करते हैं, हमने पहले न्यूट्रिशन की बात करी थी ऑटोट्रॉफिक। यहां पर आपका जो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है ना, वो ऑलमोस्ट आपका खत्म हो गया है। ठीक है, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन आपका पूरा समाप्त हो गया है, हमने प्लांट्स वगैरह का देख लिया। अब हम बात करते हैं हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। आ जाओ, अब हम बात करेंगे हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। हेट्रोट्रॉफिक याद है ना, हेट्रोट्रॉफिक याद है ना, जो किसी और ऑर्गेनिज्म की मदद से खुद का खाना बनाते हैं भैया, वो होते हैं हेट्रोट्रॉफिक। हेट्रोट्रॉफिक के तीन प्रकार कौन कौन से, आ जाओ देख लेते हैं। पहला क्या है, होलोजोइक। होलोजोइक पहला क्या है, होलोजोइक। दूसरा क्या है, सेप्रोट्रॉफिक। तीसरा क्या है, पैरासाइट। होलोजोइक कौन होते हैं, होलोजोइक होते हैं जैसे हम हैं ह्यूमन बीइंग, हम भी होलोजोइक में आते हैं। ठीक है, दूसरा क्या है, सेप्रोफेटिक, अभी समझा दूंगा सेप्रोट्रॉफिक क्या होता है। और तीसरा क्या है, पैरासाइट, ये भी समझा दूंगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं होलोजोइक से, क्योंकि होलोजोइक बहुत सिंपल है। होलोजोइक के अंदर क्या होता है, देखो, the organisms feed by ingesting solid organic matter which is then digested and absorbed in their bodies. मतलब कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि कोई सॉलिड मटेरियल को खा रहा है और उसको अपने डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर डाइजेस्ट करवा रहा है, वो क्या कहलाता है, होलोजोइक न्यूट्रिशन। ठीक है, उसके अंदर कौन आता है, ह्यूमन बीइंग आते हैं, बहुत सारे एनिमल्स आते हैं, जैसे कि कोई भी हो सकता है, गाय मान लो, बकरी मान लो, कुछ भी मान लो, सब आते हैं ना उसके अंदर, तो सब आते हैं ना। तो ये हो गया होलोजोइक। तो होलोजोइक कोई भी पूछे तो डेफिनेशन याद रखना, जो भी ऑर्गेनिज्म एक सॉलिड ऑर्गेनिक मटेरियल को खाते हैं और अपनी बॉडी के अंदर डाइजेशन प्रोसेस को स्टार्ट करवाते हैं, वो कहलाते हैं होलोजोइक के अंदर। ठीक है, इसके तीन टाइप होते हैं और ये तीन टाइप आपको ऑलरेडी पता होंगे, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। कौन से तीन, आ जाओ, हर्बीवोर, कार्निवोर, ओमनीवोर। बताएं बताएं, हर्बीवोर और ये कार्निवोर तो सबको पता होगा, बट कमेंट्स के अंदर आपको ये बताना है अभी कि ओमनीवोर क्या होता था। क्या आपको याद है ओमनीवोर के बारे में? जल्दी बताएं कमेंट के अंदर, हम बढ़ रहे हैं आगे, आ जाओ। अगला क्या है, सेप्रोट्रॉफिक। अब सेप्रोट्रॉफिक बहुत अच्छा है और ये बड़ा शानदार है, इसकी डेफिनेशन पढ़ना फिर समझाऊंगा, बहुत ज्यादा प्यारा है। देखो, feeds on dead and decaying matter, अब तुम सोचोगे कि भैया शेर भी तो जानवर को मारने के बाद ही खाता है ना, तो इसका मतलब तो ये हुआ ना जो एनिमल्स या फिर जो organisms dead and decaying matter को खाते हैं वो सेप्रोट्रॉफिक होंगे, तो मतलब शेर भी सेप्रोट्रॉफिक में आना चाहिए। नहीं नहीं, सेप्रोट्रॉफिक का मतलब समझते हैं, वो खाते तो हैं डेड एंड डीकेइंग मैटर को, इसका ये मतलब है कि वो पता है क्या करते हैं, वो किसी भी ऑर्गेनिज्म को या फिर जिसको भी वो खा रहे हैं ना, जो उनका फूड है, उसको वो अपनी बॉडी से बाहर ही डाइजेस्ट कर लेते हैं। वो अपनी बॉडी के अंदर डाइजेस्ट नहीं कर रहे हैं, वो बाहर ही बॉडी को, उनकी जो सामने उनका जो फूड है उसको पूरा डाइजेस्ट कर देंगे, ब्रेक डाउन कर देंगे, और जो उसके न्यूट्रिएंट्स होंगे डायरेक्टली उन न्यूट्रिएंट्स को अपनी बॉडी के अंदर ले लेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है yeast, bread mould, mushroom. Mushroom क्या करता है ना कि वो ऐसे नहीं करता कि मशरूम कोई ऑर्गेनिज्म या फिर किसी भी चीज को अगर खा रहा है, कोई भी न्यूट्रिएंट्स को अगर मशरूम ले रहा है तो वो उसकी बॉडी के अंदर डाइजेस्ट हो रहे हैं, नहीं, वो क्या करते हैं पहले से ही ऑर्गेनिज्म को डाइजेस्ट करा लेते हैं बाहर ही सराउंडिंग के अंदर, और उसके बाद उस ऑर्गेनिज्म को अपनी बॉडी के अंदर ले लेते हैं, फीड कर लेते हैं। समझ गए? इसकी पूरी डेफिनेशन देख लेना। Include bacteria and fungi which digest the food externally before nutrients are absorbed. पहले डाइजेस्ट कर लेते हैं अपनी बॉडी से बाहर और उसके बाद न्यूट्रिशन ले लेते हैं। ये वही हो गया कि अगर इमेजिन करो तुम्हें खाना खाना ही ना पड़े, डायरेक्टली तुम्हारे सामने ग्लूकोज पड़ा है और ग्लूकोज तुम पी लो, तो वही बात हो गई ना कि हमें मतलब हमारे फूड किसकी फॉर्म में कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज की फॉर्म में। अब इमेजिन करो मैं आपको बोलूँ यार डायरेक्टली ग्लूकोज पी ले, फूड मत खा ग्लूकोज पी ले, तो कितनी नेक्स्ट लेवल चीज हो जाएगी ना। तो ये लोग यही करते हैं, ये डायरेक्ट न्यूट्रिएंट्स को लेते हैं, ये डाइजेशन नहीं करते, ये न्यूट्रिएंट्स को ऑब्जॉर्ब करते हैं। क्लियर है? एग्जाम्पल याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अब आखिरी के ऊपर बढ़ते हैं जो कि हमारा पैरासिटिक न्यूट्रिशन। बहुत सिंपल है, ये तो ना बहुत कॉमन है और आपको एग्जाम्पल भी पता होगा। बहुत बार ना आपके शायद घर में किसी ने आपको बोला होगा कि बालों के अंदर वो कीड़े हो गए, वो जो जूं होती है जो कि आपका खून चूसती है, याद है किस किन किन के घर के अंदर बोला जाता है कि बालों के अंदर जूं हो गई, वो क्या है? वो पैरासाइट है। पैरासाइट वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि किसी और लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपना फूड लेते हैं, किसी और लिविंग ऑर्गेनिज्म से। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है इसका, एग्जाम्पल इसका लाइस, टिकल्स, लीच, टेपवर्म, ये सब। वो जो जूं होती है ना वो क्या करती हैं, आपके बाल के ऊपर रहते हैं, आपके सर के ऊपर रहते हैं और आपकी बॉडी से ब्लड को लेते रहते हैं। तो वो किस फॉर्मेट में आ गए, वो आ गए इसमें। वो सब ऑर्गेनिजम्स जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपना फूड ले रहे हैं वो क्या कहलाते हैं, पैरासिटिक। पैरासिटिक न्यूट्रिशन को वो फॉलो करते हैं। क्लियर है? इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ये, ये इसको नोट कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसका एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन तो देखो मुझे भी एग्जैक्टली नहीं पता, हम तो इसको कसकटा ही बोल लेते हैं, बाकी कुछ लोग इसको क्यूस्कटा भी बोलते हैं, तो जो भी है प्रोनाउंसिएशन आप स्पेलिंग याद रखना। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, पता है क्यों? इसका सवाल आया था कॉम्पिटेंसी बेस्ड के अंदर। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा इकलौता प्लांट है, ये एक प्लांट है जो कि पैरासिटिक न्यूट्रिशन को फॉलो करता है।
क्वेश्चन ये आया था कि ये इकलौता ऐसा प्लांट क्यों है जो कि पैरासिटिक न्यूट्रिशन को फॉलो करता है? तो इसका आंसर है क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता, क्लोरोफिल नहीं होता, जिसकी वजह से फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाता, जिस वजह से ये क्या परफॉर्म करता है, पैरासिटिक न्यूट्रिशन। क्लियर है? क्लियर है क्या? जल्दी नोट करें, जल्दी नोट करें इसको। सो I hope कि आपको यहाँ तक एकदम क्लियर हो गया होगा हम क्या पढ़ रहे थे न्यूट्रिशन के बारे में। हमने पढ़ा ऑटोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक में हमने क्या पढ़ा, एक होता है फोटोसिंथेटिक, एक होता है हमारा केमोसिंथेसिस, तो दोनों के बारे में डिटेल में पढ़ लिया। अब हेटेरोट्रॉफिक के अंदर हमने क्या पढ़ा, एक तो हमारे होलोजोइक हो गया, पैरासिटिक हो गया, तो ये सारी चीजें हमने पढ़ ली, पूरा हमने, अ, चीजों के एग्जाम्पल्स देख लिए, सारे ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ लिया। अब आगे बढ़ते हैं फटाफट से, आ जाओ, ठीक है। यहाँ तक एकदम क्लियर होगा, I hope यहाँ तक आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा। अब देखते हैं अगला, अगला पॉइंट हमारा क्या है ना, अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगला पॉइंट है what happens to the food we eat. अब हम न्यूट्रिशन तो ले रहे हैं बट उसका होता क्या है, क्या प्रोसेस है। तो देखो पाँच स्टेप की एक साइकिल है, देखते हैं। पहला स्टेप है इजेशन, इंजेशन। इंजेशन क्या होता है, खाने को लेना। अब मैं आपको आपके एग्जांपल से बोल रहा हूँ, ठीक है। इमेजिन करो आप एक बर्गर खा रहे हो, ठीक है, तो आपने बर्गर खाया, ये गया बर्गर आपके मुंह में। इमेजिन करना, देखो भूख लगेगी बेटा, भूख लग सकती है बट कोई दिक्कत नहीं है, भूख लगने देंगे। हम क्या करेंगे, एक बर्गर को इमेजिन कर लेंगे, ये गया बर्गर मेरे मुंह के अंदर। अब क्या हुआ, इंजेशन अंदर गया। अब सेकंड प्रोसेस होता है डाइजेशन। डाइजेशन क्या होता है, ब्रेक डाउन। अब वो जो फूड है ना उसको ब्रेक डाउन करेंगे ग्लूकोज की फॉर्मेट के अंदर, वो क्या होगा मेरा डाइजेशन, एकदम क्लियर। अब अगला प्रोसेस है अब्जॉर्प्शन। अब जब वो बर्गर था वो पेट के अंदर एकदम टूट गया, ग्लूकोज के फॉर्मेट में ब्रेक हो गया, उसके बाद अब जो उसके न्यूट्रिएंट्स थे ना वो हमारे ब्लड के अंदर अब्जॉर्ब हुए, ठीक है, उसको क्या बोला हमने, अब्जॉर्प्शन, ठीक है। अब्जॉर्प्शन एकदम क्लियर हो गया, process of absorption of digested food. अगला क्या है, एसिमिलेशन। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि बच्चों को समझ नहीं आ पाता, एसिमिलेशन क्या है। अब देखो एसिमिलेशन का मतलब है कि वो जो हमारा जो फूड था ना, जो हमने डाइजेस्ट कर लिया और डाइजेस्ट करके उस फूड को हमने क्या करा, अब्जॉर्ब कर लिया। अब वो जो हमारे पास एनर्जी आई है ना, उस एनर्जी को अलग-अलग कामों में लगाना कि भाई एनर्जी जा भाई ग्रोथ में काम दे, एनर्जी जा भाई मेरी, अ, साइड से ना कहीं पे लग गई है तो मेरे ब्लड को क्लॉट कर दे, वहां पर मेरी क्लॉटिंग कर दे। तो अलग-अलग काम के लिए क्या होता है, ये हमारा होता है assimilation. Utilization of digested food for the energy for growth and repair, growth and repair of body, ये होता है मेरा एसिमिलेशन। और लास्ट होता है इजेशन। इजेशन क्या होता है, जितना भी आपका वेस्ट पार्टिकल है ना, जो अनडाइजेस्टेड है, अनडाइजेस्टेड जो पार्टिकल है ना आपकी बॉडी के अंदर से, उसको बाहर निकाल देना, वो क्या है, इजेशन। पांच स्टेप प्रोसेस समझ गए। खाना अगर मैं एक बर्गर खा रहा हूं तो वो किन किन साइकिल से निकल रहा है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगला टॉपिक मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं क्या, न्यूट्रिशन इन अमीबा। क्या पढ़ाने जा रहा हूं मैं, न्यूट्रिशन इन अमीबा। अब न्यूट्रिशन इन अमीबा के लिए ना आपको ये पांच पॉइंट्स पता होने चाहिए थे, क्योंकि अमीबा जो है ना वो इन पांच स्टेप्स को फॉलो करता है। और ये सवाल ना, मतलब आप ये मान लो बोर्ड एग्जाम के अंदर ऑलमोस्ट फिक्स्ड है कि तीन नंबर के अंदर ये तो आएगा ही आएगा। और इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना, आपको बस डायग्राम बना कर आने होते हैं, क्योंकि इसमें एक्सप्लेन करने का ऐसा कुछ होता नहीं है। बस अगर आप डायग्राम बनाया होगे ना, आपके नंबर फुल आ जाएंगे, तीन में से तीन मिल जाएंगे। देखो होता क्या है, अमीबा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, आपको पता ही है। यहाँ पर उसका एक न्यूक्लियस होता है और ऐसा अमीबा हमारा दिखता है। अब अमीबा क्या करता है ना, सबसे पहले वो ना फूड पार्टिकल को अपने अंदर बुला लेता है। तो वो क्या करेगा, सबसे पहले वो करेगा हमारा इंजेशन। वो क्या करेगा, इंजेशन। ये रहा फूड पार्टिकल और अमीबा क्या है ना, उस पार्टिकल को अंदर बुलाएगा। उसके बाद उस पार्टिकल को पूरा अंदर ले लेगा और क्या करेगा, डाइजेशन। क्या करेगा, डाइजेशन। पार्टिकल को अंदर लिया, अब पार्टिकल को ब्रेक डाउन करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद अगला प्रोसेस है अब्जॉर्प्शन। अब जब वो फूड पूरा का पूरा डाइजेस्ट हो गया तो अब क्या करेगा अमीबा, पूरा का पूरा उसको अब्जॉर्ब कर लेगा। क्या करेगा, अब्जॉर्ब कर लेगा, पूरा का पूरा उसको अब्जॉर्ब करने लगेगा। अब अगला प्रोसेस क्या है, एसिमिलेशन। एसिमिलेशन का मतलब क्या है, उस फूड को वो यूज करेगा अपनी ग्रोथ के लिए। तो वो क्या करेगा ना, नए फूड वैक्यूल्स बनाएगा, नए फूड वैक्यूल्स बनाएगा। यहां पर देखो एक नया फूड वैक्यूल बना दिया उसने, ये क्या हुआ, एसिमिलेशन। समझ गए। पहला प्रोसेस क्या था हमारा, इंजेशन, खाने को अपनी तरफ बुलाया, फिर उसको डाइजेस्ट करा, उसको अब्जॉर्ब करा, फिर उसके बाद एसिमिलेट करा, एसिमिलेट के अंदर नए फूड वैक्यूल्स बनाए और उसके बाद जो पुराने फूड वैक्यूल्स थे ना, जो हमारा वेस्ट था, उसको हमारी बॉडी से उसने यहां से निकाल दिया। ठीक है, तो ये क्या हो गया, इजेशन। NCERT के अंदर इसका बेस्ट डायग्राम है, वो आप एक बार प्रैक्टिस कर लेना, सवाल आता ही आता है हर बार का, मतलब आप मान लो ये सवाल तो बनता ही बनता है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। ये साइकिल इंपॉर्टेंट है। I hope एक बार में आपको यहां से ये साइकिल एकदम याद हो गई हो। अब आपसे कोई भी पूछ लेगा ना कि चलते फिरते अरे सुन अमीबा की साइकिल बता, हाँ हाँ याद है याद है याद है, क्या हो रहा है, इंजेशन हो रहा है, डाइजेशन हो रहा है, उसके बाद अब्सॉर्प्शन हो रहा है, फिर एसिमिलेशन हो रहा है, फिर इजेशन हो रहा है। ऐसे बतानी है, ऐसे बतानी है, तब मानूंगा मैं तुम Prashant bhaiya के स्टूडेंट हो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यहां तक एकदम क्लियर है, यहां तक एकदम क्लियर है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर रहे हैं न्यूट्रिशन इन ह्यूमन की। अगर मैं एक खाना खा रहा हूं तो वो खाना किस किस प्रकार से डाइजेस्ट होगा, पूरी न्यूट्रिशन को समझते हैं। अभी हम न्यूट्रिशन ही पढ़ रहे हैं, अभी तो हम रेस्पिरेशन पे भी नहीं आए, अभी हमें रेस्पिरेशन भी पढ़ना है, फिर हमें आगे ट्रांसपोर्टेशन भी पढ़ना है, फिर हमें वो एक्सक्रीशन भी पढ़ना है, सब पढ़ना है। न्यूट्रिशन पढ़ते हैं क्योंकि nutrition one of the most important topic है। ध्यान से देखना, न्यूट्रिशन का पहला स्टेप क्या है, जो न्यूट्रिशन है ना ह्यूमन बॉडी का, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, वो दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है, दो पार्ट्स के अंदर। ध्यान से सुनना, अगर सुनते हो मैं आपको गारंटी से बोलता हूं आप भूलोगे नहीं, ये मेरी आपसे वादा है, पक्की बात है, आप नहीं भूलोगे। देखो दो स्टेप्स हैं, सबसे पहला क्या है, एलिमेंट्री कैनाल, याद रखेंगे। पहला क्या है, एलिमेंट्री कैनाल। दूसरा क्या है, एसोसिएटेड ऑर्गन्स। अब तुम सोच रहे होगे एलिमेंट्री कैनाल क्या है, एसोसिएटेड ऑर्गन्स क्या है, देखो देखते हैं। सबसे पहली चीज जो एलिमेंट्री कैनाल है ना, वो क्या है, a long hollow tube which contain organ through which food actually passes.
जिस जिस पार्ट से जब मैं एक बर्गर खा रहा हूं ना, तो जिस जिस पार्ट से वो एक्चुअल में पास कर रहा है ना, वो क्या है मेरा एलिमेंट्री कैनाल। और वो ऑर्गन्स जिसके अंदर से फूड तो पास नहीं करेगा बट वो मदद करेंगे किसमें, डाइजेशन के अंदर, वो क्या कहलाएंगे, एसोसिएटेड ऑर्गन्स या फिर एसेसरी ऑर्गन्स, कुछ भी बोल सकते हो, एसोसिएटेड या फिर एसेसरी ऑर्गन्स, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो, ठीक है, जो भी आपकी NCERT के अंदर लिखा होगा। एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है। एलिमेंट्री कैनाल क्या क्या है खुद से इमेजिन करो। आपका माउथ, खाना जा रहा है, ये आपका गले का विंड पाइप, इसको क्या बोलते हैं, ईसोफेगस, ईसोफेगस, अंदर गया स्टमक, स्टमक भी है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये क्या है, एलिमेंट्री कैनाल। और एसोसिएटेड ऑर्गन्स कौन से हैं, पेनक्रियास, पेनक्रियास में से थोड़ी ना खाना जाता है, अभी समझा दूंगा वैसे, है ना, पेनक्रियास में से थोड़ी ना जाता है, लिवर, लिवर में से थोड़ी ना जाता है। तो अब समझते हैं कि बेसिकली साइकिल है क्या, ये मिस्ट्री है क्या, खाने को हम कैसे समझेंगे। आ जाओ, बहुत बेसिक है, ध्यान से समझते चलना। सबसे पहले माउथ, बकल कैविटी, हम उसी एग्जाम्पल के साथ चलेंगे, बर्गर के एग्जाम्पल से, है ना। अगर देखो भूख लगे तो मेरे से मत बोलना कि Prashant bhaiya बार बार बर्गर पिज्जा इमेजिन करवा रहे हैं, हमें भूख लग रही है, कोई दिक्कत नहीं है। आप इमेजिन करो आपके हाथ में एक बर्गर, ठीक है, इमेजिन करो। अब आपने खाया, सबसे पहले कहाँ गया, माउथ में। माउथ में क्या है, टीथ। तो बकल कैविटी का, इसको हम बकल कैविटी बोलते हैं, माउथ को हम बकल कैविटी भी बोलते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज के अंदर। तो बकल कैविटी का काम क्या है, सबसे पहले तो जो आपके दांत हैं वो फूड को क्रश कर देंगे, स्मॉलर पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन कर देंगे। क्या कर देंगे, क्रश कर देंगे, स्मॉलर पार्टिकल्स के अंदर ब्रेक डाउन कर देंगे, और आपका जो सलाइवा है वो फूड के साथ मिक्स हो जाएगा। अब आप सोच रहे हो क्या सलाइवा को फूड के साथ मिक्स करके हमारा क्या फायदा? अरे बहुत फायदा है, पता है क्यों? क्योंकि जो आपका जो सलाइवा होता है ना वो बहुत काम की चीज है। सलाइवा क्या करता है ना, जितने भी आपके फूड के अंदर कॉम्प्लेक्स शुगर होते हैं, जैसे कि स्टार्च, जो आपका कॉम्प्लेक्स शुगर है उसको वो कन्वर्ट कर देता है किसके अंदर, माल्टोज के अंदर। किसके अंदर, माल्टोज के अंदर, माल्टोज के अंदर। क्यों? क्योंकि जो आपका सलाइवा है ना उसके अंदर ना एक बहुत ही शानदार चीज होती है जिसको हम बोलते हैं एमाइलेज। एमाइलेज, ये देखो, ये आपको यहाँ पर दिख रहा है एमाइलेज। ये एमाइलेज क्या करती है ना, जितने भी कॉम्प्लेक्स शुगर है फूड के अंदर उसको स्मॉल शुगर के अंदर ब्रेक डाउन कर देती है। इसका ये मतलब है कि आपके मुंह से ही डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो सलाइवा भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, सलाइवा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सलाइवा क्या कर रहा है, कॉम्प्लेक्स शुगर को अपने ये जो माल्टोज के अंदर ब्रेक कर देता है। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? माउथ का काम क्लियर है क्या? जल्दी बताएं। अब आगे बढ़ते हैं। अब जैसे ही आपने उसको तोड़ दिया अपने बर्गर को, फिर आपका बर्गर गया आपके गले से। इस गले वाले पाइप को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं oesophagus food pipe, oesophagus food pipe. अब खाना गया आपके फूड पाइप के थ्रू और वो नीचे जाता जा रहा है। आपने कभी सोचा कि वो जो खाना था क्या वो ऑटोमेटिक आपके फूड पाइप से अंदर जा रहा है? नहीं, आपका जो ईसोफेगस होता है ना, इसको हम जो ईसोफेगस बोल रहे हैं, इस ईसोफेगस के अंदर पता है क्या होता है, इसके अंदर एक मूवमेंट होता है, एक मूवमेंट होता है।
उस मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं, ध्यान से देख लेना, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। Food is pushed downward due to rhythmic contraction and relaxation of muscle. यहां पर एक मूवमेंट होता रहता है, उस मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं इनवॉलेंट्री मूवमेंट्स। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है, इस लाइन को नोट कर लो, स्टार मार्क कर लो। कभी भी ये सवाल आ सकता है कि ईसोफेगस के अंदर फूड के अंदर कैसे फूड आपका ईसोफेगस के थ्रू नीचे जाता है, क्यों? क्योंकि एक मूवमेंट होता है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का। याद रहेगा, याद रहेगा। अब क्या हुआ, बर्गर खाया, गले से अंदर गया। चलो अब पॉइंट नंबर थ्री, स्टमक। अब क्या हुआ ना, वो जो खाना था ना वो फूड पाइप से गया पेट के अंदर। अब सबसे पहले बता देता हूं, पेट जो होता है ना कुछ इस प्रकार का आपका दिखता है, ऐसा आपने देखा भी होगा, आपने बहुत सारी साइंस की किताबों में देखा होगा, पेट आपका इस प्रकार से दिखता है, इसके अंदर खाना जाता है। अब आप सोचते होगे पेट के अंदर ऐसा क्या है, पेट के अंदर कुछ नहीं है, पेट के अंदर केवल तीन चीजें हैं। तीन चीजें क्या हैं? सबसे पहली चीज है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, HCl। HCl क्या काम करती है? HCl जितने भी आपके जो बैक्टीरियाज वगैरह आते हैं ना फूड के अंदर, उन सारे बैक्टीरियाज को खत्म कर देती है और आपके फूड को ब्रेक डाउन कर देती है। ठीक है, पहली चीज क्या है? HCl। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज है आपकी पेप्सिन। पेप्सिन, पेप्सिन आपको यहां पर दिखा देता हूं। पेप्सिन क्या होता है? बड़ा ही मस्त चीज है पेप्सिन, आपके पेट के अंदर होती है, जो कि आपके जितने भी प्रोटीन होते हैं ना उनको ब्रेक डाउन कर देती है, प्रोटीन के डाइजेशन में मदद करती है, प्रोटीन को ब्रेक डाउन कर देती है। क्या कर रहा है? पेप्सिन। ठीक है, पहला क्या हमने पढ़ा? Hydrochloric acid. एक मिनट पेन को चेंज कर लिया जाए। चलो, पहले हमने पढ़ा हाइड्रोक्लोरिक एसिड, HCl। HCl ने क्या करा? जितने भी बैक्टीरिया है उसको मार दिया और जो भी सारी चीजें थी उनको खत्म कर दिया और हमारे फूड को डाइजेशन में हेल्प करी। दूसरी चीज क्या है? पेप्सिन। पेप्सिन क्या कर रहा है? प्रोटीन के डाइजेशन में मदद कर रहा है। अब मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि यार, अ, HCl जो है ना, HCl hydrochloric acid, इसका एक और काम होता है। ये जो आपका जो एंजाइम है ना पेप्सिन, जो कि आपके प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है, ये केवल और केवल एसिडिक मीडियम में ही काम करता है, समझ रहे हो? इस वजह से हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड ही नहीं होगी तो आपका पेप्सिन भी काम नहीं करेगा। ठीक है, अब तीसरी चीज देखते हैं। तीसरी चीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज है म्यूकस। म्यूकस कुछ नहीं होता, म्यूकस होती है एक प्रोटेक्टिव कोटिंग। मतलब आपकी जो स्टमक है ना, इसकी जो वॉल है ना, इसकी वॉल पे एक प्रोटेक्टिव कोटिंग होती है। ये, ये एक प्रोटेक्टिव कोटिंग है, इसको बोलते हैं म्यूकस। ये पता है क्या काम करती है? क्योंकि आपके पेट के अंदर बहुत सारी HCl है, एसिड है, तो उस एसिड से आपकी जो स्टमक की वॉल्स है ना उनको बचाने के लिए यहां पर एक ल्यूब्रिकेंट आता है जिसको हम बोलते हैं म्यूकस। ठीक है, म्यूकस क्लियर है? तीनों चीजें क्लियर है क्या? जल्दी बताओ। सबसे पहले क्या है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्सिन, म्यूकस। और एक और इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं, जब हम बर्गर खाते हैं ना, जब हम फास्ट फूड खाते हैं ना, तो होता पता है क्या है? उस फास्ट फूड को डाइजेस्ट करने के लिए जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ना वो बहुत ज्यादा निकलती है हमारी बॉडी के अंदर से, जिसकी वजह से एक इनबैलेंस क्रिएट हो जाता है। किसके अंदर? म्यूकस और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के अंदर, जिसकी वजह से क्या होता है? एसिडिटी।
तुम पूछते हो ना भैया यार बाहर का खाने खाने के बाद ऐसे पेट में जलन सी होती है, वो इसलिए होती है क्योंकि एक इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है म्यूकस और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के अंदर, जिसकी वजह से एसिडिटी वाली प्रॉब्लम आ रही होती है। क्या क्लियर है? स्टमक का प्रोसेस क्लियर है? अब स्टमक से आपका खाना गया डाइजेस्ट होके स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, बट स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने से पहले दो ग्लैंड थे। कौन से दो ग्लैंड थे? एक लिवर, एक पैनक्रियास। अब लिवर और पैनक्रियास ने बोला भाई हम भी तो मदद करेंगे डाइजेशन में। तो स्मॉल इंटेस्टाइन ने बोला ठीक है यार तुम भी मदद कर दो। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन ने पूछा कि भाई तुम कैसे मदद करोगे? तो भाई उन्होंने बोला हम तो बहुत इंपॉर्टेंट मदद करेंगे तुम्हारी। कैसे? देखते हैं, आ जाओ। तो अब क्या होगा ना, जो लिवर है ना, लिवर, वो लिवर आपको ना बाइल जूस देगा। बाइल जूस, लिवर का एक जूस होता है स्पेशल जूस, बाइल जूस, जिसको वो यहाँ पर स्टोर करके रखता है गॉल ब्लैडर के अंदर। ये आप देख सकते हो, ये है आपका गॉल ब्लैडर, यहाँ पर वो स्टोर करके रखता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने से पहले वो क्या करता है ना, गॉल ब्लैडर से कहता है कि भाई मेरा जो बाइल जूस है ना वो जल्दी से फटाफट फूड को दे दे। तो फूड के पास बाइल जूस जाता है। अब तुम पूछोगे भैया बाइल जूस में ऐसा क्या है यार, बाइल जूस क्यों इंपॉर्टेंट है? बहुत इंपॉर्टेंट है, समझते हैं, आ जाओ। इंपॉर्टेंस क्या है बाइल जूस की, देखते हैं। पहला इंपॉर्टेंट है बाइल जूस का कि bile juice makes food alkaline. Alkaline मतलब समझते हो बेसिक। स्टमक के अंदर जो खाना था ना वो क्या था, एसिडिक। क्यों? क्योंकि हाइड्रोक्लोरिक एसिड से निकल के आया भाई, कितना एसिडिक है। इस वजह से उस खाने को बेसिक भी तो करना है, नॉर्मल तो करना है ना, जिस वजह से बाइल जूस क्या करता है ना, एल्कलाइन कर देता है, बेसिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है फूड को। उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट काम बाइल जूस करता है वो है ये, देखना इस लाइन को पढ़ो, जल्दी से पढ़ो मेरे साथ, इस लाइन को पढ़ो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार इसका सवाल पूछा गया है। इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स, जो आपने बर्गर खाया उसके अंदर फैट्स थे, तो जो फैट्स के बड़े बड़े ग्लोब्यूल्स होते हैं ना, बड़े बड़े ग्लोब्यूल्स, उनको ब्रेक डाउन कर देता है। इमल्सिफिकेशन का मतलब होता है break down of big globules of fats into smaller ones. Definition आगे मैंने आपको दिखा भी रखी है कि ऐसे बड़े बड़े फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं, उनको छोटे छोटे फैट ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट कर देता है। कौन? Bile juice. Bile juice का काम समझ गए, पहला क्या है, एल्कलाइन कर देना, बेसिक कर देना, और दूसरा फैट, फैट ग्लोब्यूल्स जो बड़े बड़े थे उनको छोटे छोटे में कन्वर्ट कर देना। क्लियर है? क्लियर है, ठीक है। यहां पर लिवर का हुआ काम खत्म। इंटेस्टाइन ने बोला, स्मॉल इंटेस्टाइन ने हाथ जोड़ के शुक्रिया आपका हमारी इतनी मदद करने के लिए, tata bye bye good bye. अब पैनक्रियाज आता है, पैनक्रियाज कहता है भैया मैं भी मदद करना चाहता हूँ। तो स्मॉल इंटेस्टाइन ने बोला अच्छा यार तुम भी मदद कर दो, तुम कैसे मदद करोगे? तो पैनक्रियाज ने बोला कि हम तो ऐसी मदद करेंगे कि आप हमेशा याद रखोगे। क्या मदद करी उसने? उसने तीन एंजाइम्स दे दिए, तीन ऐसे एंजाइम्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ध्यान से देखते हैं तीन एंजाइम्स कौन से हैं, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। आ जाओ, एक मिनट भाई, पेन को क्या हो जाता है, देखो तीन एंजाइम्स, सबसे पहला ट्रिप्सिन, दूसरा लाइपेस, तीसरा पेनक्रियाटिक एमाइलेज। दिख रहा है ये एकदम, ट्रिप्सिन, लाइपेस, पेनक्रियाटिक एमाइलेज। पहली चीज ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन क्या करता है, ये याद करने पड़ेंगे ना, तुम बोल रहे हो भैया ये कैसे याद होगा, करने पड़ेंगे, नहीं करोगे नंबर कट जाएंगे, याद तो करने पड़ेंगे, है ना, इतना तो कर सकते हो। जब तुम अपनी लैला मजनू के नंबर याद रख सकते हो, फोन नंबर दस डिजिट वाले, तो तुम ये भी कर सकते हो। चलो आ जाओ। ट्रिप्सिन क्या करता है, helps in digestion of protein. Protein के जो डाइजेशन में है उसमें मदद करता है ट्रिप्सिन। उसके बाद लाइपेस क्या करता है, helps in breakdown of emulsified fat. याद है लिवर ने क्या करा, बाइल जूस ने बड़े बड़े फ्लैट जो अपने फैट ग्लोब्यूल्स थे उसको स्मॉल फैट ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट कर दिया। अब ये जो है ना लाइपेस, लाइपेस ने वो जो स्मॉल फैट ग्लोब्यूल्स थे ना उनको और ब्रेक डाउन कर दिया और तोड़ दिया, ठीक है, तो उनके ब्रेकडाउन में मदद करा। और तीसरा होता है पेनक्रियाटिक अमाइलेस, ये क्या करता है, ये करता है helps in digestion of carbohydrate, ठीक है, इसने कर दिया कार्बोहाइड्रेट। तो स्मॉल इंटेस्टाइन ने बोला यार तुम लोगों ने तो बहुत मदद कर दी, शुक्रिया, अब खाने को मेरी तरफ दे दो, ठीक है। तो अब जो खाना है वो कहाँ आ गया, स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ। अब स्मॉल इंटेस्टाइन का केवल नाम ही छोटा है, है ना, वैसे इज्जत इसकी बहुत बड़ी है, क्यों, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट। वैसे अगर मैं बोलूँ ना डायमीटर में तो, तो बहुत छोटी ट्यूब है, बट वैसे बहुत बड़ी है। कितनी लंबी है, कितनी लंबी है, पांच से सात मीटर लंबी है, सोचो। स्मॉल इंटेस्टाइन तो वैसे ही बदनाम है, वैसे तो इतनी लंबी है, ठीक है। तो ये हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन। अब ये क्या करती है ना, ये कुछ इंटेस्टाइन के जूसेस को सेक्रेट करती है, और वो जो जूसेस है ना वो मदद करते हैं जो हमारा जो ब्रेकडाउन है ना उसमें। और मतलब अगर कोई फूड पार्टिकल बच गया जो कि ब्रेकडाउन नहीं हो पाया, उसको भी ब्रेकडाउन करा देती है क्या स्मॉल इंटेस्टाइन। ये कुछ जूसेस को सेक्रेट करती है और उसके अंदर कुछ एंजाइम होते हैं, जैसे कि ये सारे एंजाइम है। वैसे देखो ऑनेस्टली बोलूं तो ये आपके पेपर में ज्यादा नहीं पूछा जाता, स्मॉल इंटेस्टाइन के एंजाइम्स उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लिवर और जो पैनक्रियास थे उनके तो इंपॉर्टेंट है, इसके उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी मैं आपके लिए लिखकर लेकर आ गया हूँ ताकि ऐसा ना हो गलती से आपके एग्जाम में आ गया और फिर आप बोलो यार Prashant bhaiya आपने तो कहा था नहीं आएगा, तो फिर भी मैं लिखकर लेकर आ गया हूँ। जैसे कि अपना होता है एक माल्टेस, एक होता है अपना सुक्रेस, और एक होता है लैक्टेस, और एक होता है लाइपेस। इन सबके अलग अलग फंक्शंस हैं। ये आप जब ये पीडीएफ आप पढ़ोगे तो एक बार इसको रीड कर लेना ऊपर ऊपर से, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या क्या हमारे एंजाइम्स होते हैं, कुछ चार से पांच प्रकार के अलग अलग हमारे एंजाइम होते हैं, उनको आप एक बार रीड कर लेना, ठीक है। अब खाना हो गया डाइजेस्ट। अब स्मॉल इंटेस्टाइन का काम केवल इतना नहीं है, स्मॉल इंटेस्टाइन का काम है अब्जॉर्प्शन ऑफ फूड। मतलब खाना तो डाइजेशन तो कंप्लीट हो गया, अब क्या करना है, खाने को अब्जॉर्ब भी तो करना है, खाने को अब्जॉर्ब भी तो करना है, वो भी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ही होगा। कैसे, आ जाओ देखते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ना कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स, जैसा आप देख सकते हो इस प्रकार से, इस प्रकार से। इसको हम बोलते हैं विली। क्या कहते हैं हम इसको, हम बोलते हैं विली, ठीक है। वैसे बहुत सारे लोग अलग अलग नाम से बोलते हैं, विली बोलते हैं, कुछ कुछ लोग वैली भी बोलते हैं, तो अलग अलग प्रोनाउंसिएशन होता है। मैं बोलता हूँ विली, क्यों? क्योंकि स्पेलिंग याद करने में बहुत आसानी होती है, V I double L I, तो ये आपको विली बोलोगे तो जल्दी याद हो जाएगी, ठीक है।
फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। अब इसके अंदर ना अब्जॉर्प्शन होता है। कैसे? अब क्या हुआ ना कि बहुत सारा जितना भी हमारा जो फूड था ना वो ग्लूकोज के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है अभी तक। अब वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ग्लूकोज की फॉर्म में है। अब क्या होता है, विली स्टार्ट होती है ऐसे स्ट्रक्चर। अब इस विली के अंदर ना बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ब्लड वेसल्स होती हैं, बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं जो कि खून लेकर आ रखी होती है। तो जितना भी हमारा जो ग्लूकोज है ना, ग्लूकोज जितना भी हमारा ग्लूकोज है ना, वो क्या होता है, उस ब्लड के अंदर अब्जॉर्ब हो जाता है विली की मदद से। क्या हुआ, विली के अंदर बहुत सारे ब्लड वेसल्स हैं, वो खून लेके आ रहे हैं, खून लेके आ रहे हैं, खून लेके आ रहे हैं, और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर वहां से ग्लूकोज आ रहा है, ग्लूकोज आ रहा है, ग्लूकोज आ रहा है। तो जितना भी ग्लूकोज है वो क्या होता है, हमारे ब्लड के अंदर अब्जॉर्ब हो जाता है। समझ गए प्रोसेस क्या है? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप अगर पढ़ना चाहते हो, यहाँ पर मैंने वैसे पूरे प्रोसेस को लिख दिया है। Richly supplied with blood vessels which take absorb food to each and every cell of the body. Blood vessels के अंदर क्या हुआ, खाना आ गया, हमारा फूड आ गया, और उसके बाद ब्लड वेसल्स जो थी वो सारे बॉडीज के हर एक पार्ट तक चली गई कि अच्छा यार मेरे हाथ को भी खाना चाहिए, मेरी बॉडी को भी खाना चाहिए, हर एक जगह ब्लड वेसल्स ने हमारा जो ग्लूकोज था वो हर जगह पहुंचा दिया। तो ये प्रोसेस होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके अंदर एक सवाल आता है कि ये जो स्ट्रक्चर है ना विली, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है, ये फिंगर लाइक जो स्ट्रक्चर है इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है ना फिंगर लाइक, इसकी वजह से सरफेस एरिया बहुत इंक्रीज हो जाता है। आप खुद देख सकते हो, देखो देखो जैसे पास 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 है तो कितना सारा सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा। इसकी मदद से क्या होगा, बहुत सारा फूड अब्जॉर्ब हो पाएगा। समझ गए? तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि जो विली होता है ना उसका फिंगर लाइक स्ट्रक्चर क्यों होता है, तो उन्हें लिख देना क्योंकि स्ट्रक्चर की मदद से सरफेस एरिया इंक्रीज होता है। सरफेस एरिया इंक्रीज होता है तो क्या होता है, अरे बोल यार क्या होता है, जितना ज्यादा फूड, बहुत ज्यादा फूड अब्जॉर्ब हो पाता है ब्लड के अंदर। क्लियर है? क्लियर है क्या? जल्दी बताओ, ये विली वाला फंक्शन पूरा समझ गए क्या? जल्दी बताओ, ये पूरा समझ गए क्या? आगे बढ़े, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर स्मॉल इंटेस्टाइन, अच्छा पूरा भी समझा दूंगा ये पार्ट, अभी टेंशन मत लो, अभी एक बार रिवाइज भी करा दूंगा, पहले हम आगे चलते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। अब जितना भी खाना था वो अब्जॉर्ब होना था वो तो हो गया, अब कुछ खाना था जो कि अब्जॉर्ब नहीं हो पाया, जो कि वेस्ट फूड होता है। अब वो जो फूड है ना वो लार्ज इंटेस्टाइन में आ गया, स्मॉल से निकल के यहां से निकल निकल के लार्ज पे आ गया। अब लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, जितना भी पानी होता है ना उस फूड के अंदर, अब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, वाटर को निकाल लिया जाता है, वाटर सारे पानी को बाहर निकाल लिया जाता है। अब क्या बचा, अब बचा सॉलिड वेस्ट। अब वो जो सॉलिड वेस्ट है ना उसको कहाँ भेजा जाता है, एनएस के थ्रू यहाँ पर भेजा जाता है और उसको फिर एक्सक्रीट कर दिया जाता है बाहर। तो ये है हमारा पूरा का पूरा प्रोसेस। I hope आपको ये प्रोसेस याद हुआ होगा।
अब फटाफट से ये जो पूरा प्रोसेस है इसका एक बार रिवीजन करते हैं, हो क्या रहा है। सबसे पहले क्या हुआ, मेरे हाथ में बर्गर था, मैंने खाया, बकल कैविटी के अंदर मेरे वो बर्गर गया, मैंने अपने दांतों से तोड़ा और मेरा सलाइवा था, सलाइवा ने क्या करा, सलाइवा ने क्या करा, जितने भी हमारे वो जो कॉम्प्लेक्स शुगर था उसको माल्टोज के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब वो जो खाना है ना वो मेरे ईसोफेगस में मूवमेंट की वजह से नीचे आया और स्टमक के अंदर गया। अब स्टमक के अंदर तीन चीजें थी, क्या थी? एचसीएल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। दूसरा क्या था, जल्दी बोलो, पेप्सिन, पेप्सिन प्रोटीन को तोड़ने के लिए पेप्सिन। तीसरी चीज क्या थी, म्यूकस लेयर, प्रोटेक्टिव लेयर, ठीक है। यहां पर खाना थोड़ा बहुत टूटा फूटा और उसके बाद वो स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ नीचे बढ़ा, बट वहां पर दो गुंडे खड़े थे। गुंडे कौन थे? पेनक्रियास और लिवर, पेनक्रियास और लिवर। अब लिवर बोलता है भाई मेरे को भी मदद करनी है, तो लिवर ने मदद करी कैसे? बाइल जूस से, बाइल जूस से। और उसके अलावा जो पेनक्रियास था उसने बोला यार मुझे भी मदद करनी है। पेनक्रियास ने कैसे करी? तीन अलग अलग एंजाइम्स की मदद से, याद है ना ट्रिप्सिन वगैरह, याद है ना, उन सबके फीचर भी याद होने चाहिए। उसके बाद वो जो खाना है ना, अच्छा बाइल जूस की एक इंपॉर्टेंट चीज समझ लेना, बाइल जूस वो जो एसिडिक फूड होता है ना उसको एल्कलाइन में कन्वर्ट कर देता है। और दूसरा क्या था, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, याद रखना। उसके बाद वो जो अपना खाना था ना वो निकल के कहाँ गया, वो निकल के नीचे आ गया स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब स्मॉल इंटेस्टाइन ने अपने अलग अलग जूसेस को सेक्रेट कराया और उस खाने को पूरी तरीके से ब्रेक डाउन कर दिया। अब वो जो खाना था ना वो खाना कहाँ हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन में, जहां पर विली प्रेजेंट थी। विली क्या होता है, जिनको विलाई भी बोलते हैं, विली क्या होता है, ऐसे finger like projection, finger like projection. वहां पर क्या हुआ, अब्जॉर्प्शन, फूड का अब्जॉर्प्शन हो गया। और फिर जो वेस्ट फूड था वो कहां पर आ गया, लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन से वो एनएस से बाहर निकल गया। यह पूरा प्रोसेस, यह पूरा प्रोसेस। I hope अब आपको ये जो पूरा प्रोसेस है वो समझ में आ गया होगा। एनएस से क्या होता है, removal of undigested and unabsorbed food. जो भी आपका जो डाइजेस्ट नहीं हो पाया और जो अब्जॉर्ब नहीं हो पाया वो सारा खाना यहाँ से निकल जाता है। क्लियर है क्या? बताएं बताएं। वाह भाई वाह भैया, एक ही बार में सब कुछ समझ आ गया, क्या बात है यार, मजे कर दिए तुमने तो। बताओ भाई, आप आया क्या समझ में? जल्दी बताएं, आया क्या? ये स्टूडेंट्स अभी भी <clears throat> मैं इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक समझा रहा हूँ और तुम ये चैट में जो ये सब लिख रहे हो ना, ये बेटा इसमें देखो कुछ रखा नहीं है, है ना, इसमें कुछ रखा नहीं है। थोड़ा सा फोकस्ड होकर पढ़ाई कर लो, थोड़ा सा फोकस्ड होकर पढ़ाई कर लो, क्योंकि एक लाइन है ना, बहुत प्यारी सी लाइन, अगर आपने सुनी हो तो, कि प्यार करने से पहले अंजाम जान लो, प्यार करने से पहले उसका अंजाम जान लो, और अगर नहीं पता तो गजनी या फिर तेरे नाम देख लो, ठीक है। इन दोनों मूवीज को देखो, थोड़ा पता चलेगा आप लोगों को कि <laughs> जिन्होंने प्यार किया था उनके साथ क्या हुआ था। चलो मजाक से हटके आगे बढ़ते हैं। ये जो हमारा जो न्यूट्रिशन का प्रोसेस था ना, यहाँ पर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट खत्म होने को आ गया है। एक सवाल है आपके लिए, सवाल को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से नोट कर लेना। Why do herbivore have longer intestine than carnivore?
जो आपके हर्बीवोर एनिमल होते हैं, कार्निवोर से ज्यादा उनकी इंटेस्टाइन बड़ी क्यों होती है? इसका एक सिंपल सा आंसर है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ना वो आपकी हर्बीवोर की इसलिए ज्यादा बड़ी होती है क्योंकि हर्बीवोर क्या खाते हैं? प्लांट्स। प्लांट्स में क्या होता है? प्लांट्स में क्या होता है बताओ? सेलुलोज, याद आया? नाइन्थ में पढ़ा था, सेलुलोज, सेलुलोज होता है। और सेलुलोज का जो डाइजेशन प्रोसेस होता है ना वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है, बहुत मुश्किल होता है। मतलब सेलुलोज को ब्रेक डाउन करके डाइजेस्ट कराना वेरी कॉम्प्लिकेटेड। तो याद रखेंगे प्लांट्स वो खाते हैं, उस प्लांट्स के अंदर क्या होता है? सेलुलोज, और सेलुलोज को डाइजेस्ट करना इज अ लॉन्गर प्रोसेस जिसमें बहुत समय लगता है, जिस वजह से स्मॉल इंटेस्टाइन हर्बीवोर की बड़ी होती है as compare to carnivore. Clear है? क्लियर है क्या सवाल? बताएं, बताएं जल्दी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब फटाफट से हम आगे बढ़ने वाले हैं। हम क्या पढ़ेंगे अब? अब हम पढ़ेंगे रेस्पिरेशन। न्यूट्रिशन का पूरा टॉपिक, अ, हमारा खत्म हो चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशन, न्यूट्रिशन हमने खत्म कर दिया। सेकंड टॉपिक की तरफ बढ़ रहे हैं जो कि है रेस्पिरेशन। ये जो मैंने न्यूट्रिशन पढ़ा है one of the most important part था, ज्यादातर क्वेश्चन यहीं से आते हैं, बट हाँ रेस्पिरेशन भी इंपॉर्टेंट है, पढ़ते हैं। अब बहुत सारे बच्चों को लगता है रेस्पिरेशन का मतलब है ये, नहीं, ये होता है ब्रीथिंग बेटा, अंदर लेना सांस, बाहर छोड़ना सांस, ये ब्रीथिंग होती है। रेस्पिरेशन ये नहीं होता। रेस्पिरेशन होता है क्या? Process by which living organism obtain क्या? एनर्जी। एनर्जी एटीपी के फॉर्मेट में, एटीपी के फॉर्मेट में जो एनर्जी मिलती है ना उसको हम बोलते हैं क्या? रेस्पिरेशन। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसको नोट भी कर लो और याद भी रखना, बहुत बार पूछी जाती है, बार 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 लगातार। अब प्रोसेस क्या होता है रेस्पिरेशन का देख लेते हैं। हमारे पास ग्लूकोज है, न्यूट्रिशन से हमें क्या मिल गया? ग्लूकोज। हमने पूरे फूड को ब्रेक डाउन किसमें करा था? ग्लूकोज के अंदर। तो हमारे पास ये पड़ा ग्लूकोज, ये है मेरे पास ग्लूकोज, आ जाओ भैया ग्लूकोज, भैया आ जाओ, ये है ग्लूकोज। अब ग्लूकोज के साथ मुझे ऑक्सीजन मिलाना है, और जब मैं ऑक्सीजन मिलाता हूं ना तो तीन चीजें बनती हैं। पहली चीज कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरी चीज वाटर, तीसरी चीज एटीपी। एटीपी क्या है? एनर्जी, एनर्जी होती है। इसकी फुल फॉर्म यहाँ पर मैंने लिख रखी है, देख लेना, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, इंपॉर्टेंट चीज है। एनर्जी जो होती है वो होती है एटीपी की फॉर्म के अंदर, ठीक है। तो रेस्पिरेशन क्या है? वो जो फूड था ना, वो जो ग्लूकोज था ना, उसको मैंने तोड़ा किसकी फॉर्मेट में? एटीपी की फॉर्मेट में। क्योंकि आज जब मैं तुमसे बात कर रहा हूँ या फिर मैं अपने हाथ को हिला रहा हूँ, ये मैं किस वजह से कर पा रहा हूँ? क्योंकि मेरे पास एटीपी है, मेरे पास एनर्जी है, ठीक है, इस वजह से मैं तुमसे बात कर पा रहा हूँ। अगर मेरे पास एटीपी नहीं होती तो अभी मैं बेड पे ऐसे पड़ा होता और मैं सो रहा होता, समझ गए बात को? तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब समझते हैं कि रेस्पिरेशन होता कैसे है, पूरा प्रोसेस क्या है रेस्पिरेशन का। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, difference between breathing and respiration, please mark a star. और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार आप रीड भी कर लेना, ऊपर ऊपर से मैं समझा देता हूँ। वैसे मुझे समझाने की जरूरत नहीं, अब तुम समझ गए होगे क्या डिफरेंस है, क्योंकि मैंने पूरे ही बता दिया है। देखो पहला प्रोसेस, ब्रीथिंग क्या है? इनटेक एंड बाहर निकालना हवा को, यही तो है। क्या है? ऑक्सीजन को अंदर लेना, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ना, यही तो होता है ब्रीथिंग। और रेस्पिरेशन क्या है? रेस्पिरेशन तो पूरा एक प्रोसेस है जिसमें फूड को हम ब्रेक डाउन कर रहे हैं और उसको एटीपी के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो वो तो एक पूरा प्रोसेस है। जबकि ब्रीथिंग क्या है? Continuous process that involve both inhalation and exhalation. Clear है? क्लियर है? सांस को अंदर लेना, बाहर छोड़ना, यही तो होता है। सेकंड पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये एक फिजिकल प्रोसेस है। कौन सा? ब्रीथिंग एक फिजिकल प्रोसेस है। क्या यहाँ पर कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है? नहीं हो रही, बट यहाँ पर तो हो रही थी। रेस्पिरेशन क्या है? एक केमिकल प्रोसेस। ठीक है, अगला पॉइंट पढ़ लेते हैं। Breathing is a part of respiration, बहुत इंपॉर्टेंट। रेस्पिरेशन जो है ना पूरा प्रोसेस, उसके अंदर ब्रीथिंग जो है ना उसी का एक पार्ट है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट है। अगर कभी कभार सवाल आ जाता है रेस्पिरेशन वर्सेस ब्रीथिंग, तो ये तीनों पॉइंट लिख के आओगे, फुल में से फुल नंबर मिलेंगे, कई नंबर नहीं कटने वाले। चलो भैया आगे बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन की। दो प्रकार के होते हैं, एरोबिक और अनएरोबिक। ठीक है, एरोबिक क्या होता है? एरोबिक क्या होता है? उस प्रकार का रेस्पिरेशन जहां पर हमारे पास बहुत सारी ऑक्सीजन है, बहुत सारी ऑक्सीजन। और एनारोबिक क्या है? जहां पर हमारे पास ऑक्सीजन की कमी है, या तो थोड़ी सी ऑक्सीजन है या तो बिल्कुल ही नहीं है, वो क्या हुआ? एनारोबिक। इसका भी एक डिफरेंस समझ लेते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। आ जाओ आ जाओ। Respiration take place in the presence of oxygen, aerobic. ठीक है, और इसमें क्या होता है? एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। ये तो मैंने आपको बता ही दिया पहला पॉइंट। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, अगला आ जाओ। It occurs in cytoplasm and mitochondria. Cytoplasm and mitochondria, इसको भी मैं समझा दूंगा। अभी जब मैं पूरा प्रोसेस समझाऊंगा ना तो आपको समझा दूंगा कि ये जो प्रोसेस है ये कैसे होता है साइटोप्लाज्म में, माइटोकॉन्ड्रिया में, अभी मैं समझा दूंगा। आगे बढ़ते हैं। It occurs only in cytoplasm. ठीक है, उसके अलावा क्या है, ये वाला पॉइंट भी देख लो। Usually glucose is break down into carbon dioxide and water, और glucose is break down into ethanol. अभी आपको समझ नहीं आ पा रहा होगा यार क्या बात कर रहे हो यहाँ पर, चलो आपको थोड़ी रिएक्शन समझा देता हूँ फिर आपको बताऊंगा। आ जाओ, पहले रिएक्शन समझ लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आओ देखो होता क्या है ना रेस्पिरेशन के अंदर, मेरे पास ग्लूकोज है, मेरे पास ग्लूकोज है। अब वो ग्लूकोज ना कहाँ पे जाता है? वो ग्लूकोज जाता है साइटोप्लाज्म के अंदर। सेल चैप्टर तो पढ़ा था सबने क्लास नाइन्थ के अंदर पढ़ा है, उसके अंदर साइटोप्लाज्म पढ़ा था ना। तो जो ग्लूकोज है वो साइटोप्लाज्म के अंदर जाता है और साइटोप्लाज्म के अंदर जाकर वो ब्रेक डाउन हो जाता है। किसके अंदर? पायरुवेट के अंदर। किसके अंदर? पायरुवेट के अंदर। ठीक है, ब्रेक डाउन हो गया, इमेजिन करो ब्रेक डाउन हो गया। अब मेरे पास तीन स्टेप्स है, तीन डायरेक्शन है। पहली डायरेक्शन, अगर मेरे पास बहुत सारा ऑक्सीजन है मेरे सेल के अंदर तो, तो मैं इस तरफ मुड़ जाऊंगा। मैं कहां मुड़ जाऊंगा? मैं मुड़ जाऊंगा इस तरफ, इस तरफ। अगर मेरे पास बहुत सारा ऑक्सीजन है, अगर मेरे पास बहुत सारा ऑक्सीजन है तो मेरा जो रिएक्शन होगा वो होगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, और मैं क्या बनाऊंगा? मैं बनाऊंगा कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी, जो कि एटीपी के फॉर्मेट में है। ठीक है, अब इमेजिन करो मेरे पास बिल्कुल ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन तो बिल्कुल ही नहीं है बॉडी के अंदर, तो मैं क्या बनाऊंगा? तो मैं इस डायरेक्शन में मुड़ जाऊंगा। और ये जो प्रोसेस है ना कि बिना ऑक्सीजन के ये एनर्जी फॉर्म करना, ये होता है हमारे यीस्ट के अंदर। ठीक है, ये हमारा यीस्ट के अंदर, इसके अंदर क्या बनता है?
इसके अंदर नहीं बनता कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, इसके अंदर बनता है क्या? इथेनॉल। क्या बनता है? इथेनॉल। कार्बन डाइऑक्साइड भी बनती है बट बनता है मेजरली इथेनॉल, याद रखेंगे। पहले में क्या हुआ, जब मेरे पास बहुत सारा ऑक्सीजन था तो मैं यहाँ पहुँच गया, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एनर्जी। जब मेरे पास बिल्कुल ऑक्सीजन नहीं था तो मैं कहाँ पहुँचा? इथेनॉल कार्बन डाइऑक्साइड एनर्जी। और जब मेरे पास थोड़ा कम ऑक्सीजन है, मतलब थोड़ा सा ही ऑक्सीजन है, तो क्या बनेगा? तो बनेगी लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी। और ये बहुत बार आप लोगों के साथ भी होता होगा। एग्जाम्पल दूँ, क्रिकेट खेला है, फुटबॉल खेला है, या कोई एक्टिविटी करी है, फिजिकल एक्टिविटी, बहुत बार होता है ना अचानक से पैर के अंदर, हाथ के अंदर क्रैम्प्स आ जाते हैं, दर्द होने लगता है। वो पता है क्यों होता है? क्योंकि उस समय पर आपके मसल के अंदर ऑक्सीजन की कमी है, जिसकी वजह से आपका मसल पता है कौन सी रेस्पिरेशन को फॉलो करता है? ये वाली, ये वाली, और लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाती है। और उस लैक्टिक एसिड की वजह से क्या होता है ना कि आपको लगता है अरे यार बहुत दर्द हो रहा है हाथ के अंदर, तो यार पता नहीं क्या हो गया, पैर के अंदर दर्द हो गया, जिसको आप क्रैम्प्स बोलते हो, वो ये होता है, वो एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है। समझ गए? हाँ या ना बोले यार, जल्दी बोल, जल्दी बोल भाई, कितने लोगों को क्लियर है? साइटोप्लाज्म वाला सिस्टम समझ गए, ग्लूकोज आया साइटोप्लाज्म के अंदर पाइरुवेट में टूटा, और उसके बाद जो पाइरुवेट है उसके पास तीन ऑप्शन थे, पहले जहाँ पर ऑक्सीजन बहुत सारा है, जिसमें बिल्कुल नहीं है, और जिसमें थोड़ा बहुत है। तीनों ऑप्शन मैंने आपको समझा दिए, इसको याद कर लेना, एग्जाम में डायरेक्टली पूछी जाती है बार बार। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम गैसेज एक्सचेंज इन प्लांट्स के अंदर तो मैं बात कर ही चुका हूँ कि स्टोमेटा के थ्रू गैसेज एक्सचेंज होता है, इसके बारे में अब मैं वापस से बात नहीं करूँगा। डायरेक्टली बात करते हैं अब रेस्पिरेशन इन ह्यूमन। ह्यूमन के अंदर कैसे होता है भैया रेस्पिरेशन, यार ये बताओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बड़ा ही मस्त चीज है। आ जाओ भाई आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। देखो कैसे प्रोसेस होता है रेस्पिरेशन का ह्यूमन के अंदर, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। अगर तुमने ध्यान से सुना समझ आ जाएगा, बट अगर तुमने ध्यान से नहीं सुना तो नहीं आएगा भैया, है ना। और एक कौन बच्चे हैं जो कह रहे हैं कि भैया ब्रेक दे दो, ब्रेक ब्रेक नहीं होता बेटा यहाँ, डायरेक्टली फुल चैप्टर एक बार में खत्म करते हैं हम, है ना, ब्रेक ब्रेक नहीं देते। जैसे अभी हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात कर रहे थे ना, तो उससे मुझे बड़ी प्यारी स्टोरी याद आ गई। सुनाऊं क्या स्टोरी? बताओ, सुनाया जाए क्या? फिर तुम कहोगे यार भैया टाइम वेस्ट कर दिया। बताओ जल्दी बताओ, सुनाई जाएगा? हाँ बताओ भाई। बहुत बढ़िया। देखो वो स्टोरी सुनने के लिए तो तुम तैयार ही रहते हो, वैसे भी स्टोरी सुनने के लिए तो तुम वैसे भी तैयार ही रहते हो, है ना, पढ़ाई लिखाई की बातें थोड़ी ना होंगी। हाँ <coughs> अच्छा कुछ नहीं था, आ, ये ना मेरे स्कूल के टाइम की बात है, आ, जब मैं टेंथ के अंदर था ना, तो यही चैप्टर हमें पढ़ा रहे थे। तो ना मेरा एक दोस्त था, मतलब दोस्त तो मैं क्या ही बोलूँ, एक क्लासमेट था, उसका नाम था सूजल। तो पता है क्या होता था कि वो जो क्लासमेट था ना मेरा, वो पढ़ने में बिल्कुल ही बेकार था, मतलब वो होते हैं ना इनको पढ़ाई लिखाई से कोई रिलेशन नहीं था, वो था वो। तो उसके बाद क्या हुआ ना कि आ, उसने ना एक लाइन याद कर ली थी, mitochondria is the power house of the cell. और हमारे जो टीचर थे ना साइंस वाले, उन्होंने एक दिन उसको उठाया और उन्होंने पूछा कि रेस्पिरेशन की इंपॉर्टेंस बताओ। उसका आंसर आया वहाँ से, It is a power house of the cell. उसके बाद सब हंसने लग गए। फिर उन्होंने दो तीन सवाल और पूछे, सबका answer same, power house of the cell, power house of the cell, power house of cell. भाई क्या मोमेंट था वो, और मैं मजाक भी नहीं कर रहा है, सच में हुआ था। एंड ये देख के तो इतना मतलब सब ऐसे हो गए कि यार भाई क्या इंसान है इसका। फिर सर ने भी उसको बैठा दिया, भाई तू रहने दे, बैठ जा, तू बैठ जा। तो ऐसा होता है, कुछ लोगों को बस एक ही लाइन याद रहती है, power house of the cell. तो ऐसा मत करना है ना, पूरे चैप्टर को फोकस के साथ पढ़ो। चलो आगे बढ़ते हैं। रेस्पिरेशन इन ह्यूमन की बात कर रहे हैं, कैसे होता है रेस्पिरेशन। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो स्टार्ट करते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हम सांस लेते हैं नाक की वजह से, इसको हम क्या बोलते हैं, नेजल कैविटी, नेजल कैविटी। फिर अंदर जाता है, अंदर आता है हमारा विंड पाइप, विंड पाइप से हमारे लंग्स के अंदर जाता है। पूरे प्रोसेस को समझते हैं विद डायग्राम, ध्यान से देखेंगे, आ जाओ ध्यान से देखते हैं। देखो पहले मैंने सांस ली, सांस ली तो मेरी सांस यहां से गई, कहां पर गई सांस मेरी, गई नेजल कैविटी के अंदर, नेजल कैविटी के अंदर। नेजल कैविटी के बाद वो जो एयर मैंने ली है वो गई कहां पर, फेरिंग्स पे, फेरिंग्स यहां पर होता है फेरिंग्स। फेरिंग्स से वो सांस गई लैरिंग्स पे। लैरिंग्स क्या होता है, लैरिंग्स क्या होता है, वॉइस बॉक्स, वॉइस बॉक्स भी बोलते हैं। उसके बाद वो गई यहां पर विंड पाइप में, कहां गई, विंड पाइप में। विंड पाइप से फिर इस विंड पाइप को हम क्या बोलते हैं, किसी को पता है क्या इस विंड पाइप को हम क्या बोलते हैं, जल्दी बताओ क्या बोलते हैं हम इसको, ट्राकिया। क्या बोलते हैं, ट्राचिया या फिर ट्राकिया। ट्राकिया हम इसको बोलते हैं विंड पाइप को। अब ये जो विंड पाइप है ना, ये दो भागों में डिवाइड हो जाती है, ऐसे सेपरेट हो गई, ठीक है, सेपरेट हो गई। अब ये वाली जो साइड है ना, ये वाली जो साइड है, ये किसमें गई, ये किसमें गई, ये हमारी गई किसमें, ब्रोंकियल्स में। किसमें गई, ब्रोंकियाई में। अब ये जो ब्रोंकियाई है ना, ये जो ब्रोंकियाई है ना, ये जो आपको दिख रहा है ये ब्रोंकियाई है ना, इसके एंड पे क्या होते हैं, इसके एंड पे क्या होते हैं, ब्रोंकियोल्स। क्या होते हैं, ब्रोंकियोल्स। ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे। और ये जो चीज है ना, इसको एक बार थोड़ा बहुत नोट भी करते चलना, क्योंकि चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पर आते हैं, ये आते हैं हमारे ब्रोंकिया, इनके एंड पे होते हैं ब्रोंकियोल्स, और ब्रोंकियोल्स के एंड पे होते हैं एल्वोलाई। क्या होते हैं, एल्वोलाई। एल्वोलाई होते हैं कुछ ball like structures, ball like structures. अभी तुम्हें शायद समझ नहीं आ पा रहा होगा, यार Prashant bhaiya ये क्या बता दिया, bronchus, bronchi, alveoli, wind pipe, trachea, larynx. कोई दिक्कत नहीं है, अभी समझ जाओगे, बस ऊपर ऊपर से आपको समझा रहा था, डिटेल तो आप पढ़ लेंगे। चलो सबसे पहले समझते हैं हो क्या रहा है। ऑक्सीजन आया, देखते चलना, ऑक्सीजन आया, ऑक्सीजन कहाँ गया, नेजल कैविटी के अंदर। नेजल कैविटी से कहाँ गया, फेरेंक्स के अंदर। फेरेंक्स से कहाँ गया, ट्राकिया के अंदर। या फिर इसके बीच में आप लेरेंक्स को भी जोड़ सकते हो, जो अपना लेरेंक्स है, जो अपना वॉइस बॉक्स है, उसको भी आप जोड़ सकते हो। उसके बाद वो गया ट्राकिया के अंदर। ट्राकिया के अंदर क्या हुआ, ट्राकिया जो आपका नीचे जाके डिवाइड हो जाएगा, वहां पर गया। उसके बाद कहाँ गया, ब्रोंकाई में गया। ब्रोंकाई क्या था, वो जो अंदर वो डंडियां सी जो थी, जो अपने लंग्स के अंदर ऐसे ऐसे होते हैं ना, उनको हम बोलते हैं ब्रोंकियाई। उसके बाद ब्रोंकियाई के एंड में क्या होता है, ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकियोल्स। और ब्रोंकियोल्स के एंड में क्या होता है, एल्वोलाई। क्या होता है, एल्वोलाई। एल्वोलाई क्या होता है, एल्वोलाई होता है सैक लाइक स्ट्रक्चर या फिर बॉल लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, ऐसे राउंड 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 राउंड, जैसे मैं आपको बनाकर दिखाऊं तो इस प्रकार से एक ऐसे डंडी सी आ रही होती है, उसमें बहुत सारे ऐसे एल्वोलाई होते हैं, बहुत सारे ऐसे जुड़े होते हैं, ठीक है। क्लियर है क्या, ये साइकिल क्लियर है क्या, साइकिल क्लियर है? अब वो जो गैसेस का एक्सचेंज है ना, वो पता है कहाँ हो रहा है, वो हो रहा है एल्वोलाई के अंदर। हाँ, एल्वोलाई क्या होता है अभी समझ लेते हैं, दो मिनट के अंदर आ जाओ फटाफट से, फटाफट से। देखो एल्वोलाई, देखो एल्वोलाई के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट ब्लड वेसल आ रही होती है, हर एल्वोलाई के अंदर। हाँ, हर एल्वोलाई के अंदर ब्लड वेसल आ रही होती है। जैसे कि एक ये एल्वोलाई है और इसके अंदर ये देखो ब्लड वेसल आ रही है। अब ये जो ब्लड वेसल है ना, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आ रही होती है। डीऑक्सीजनेटेड मतलब जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है। अब ये जो ब्रोंकियोल्स है ना, ये जो अपना एल्वोलाई है, इस एल्वोलाई के पास क्या है? इसके पास है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कहां से आई? एयर से। ऑक्सीजन कहां से आई? एयर से। इसके पास क्या है? ऑक्सीजन। और ब्लड के पास क्या है? Carbon dioxide. तो ये क्या करता है ना, यहां पर ट्रांसफर हो जाता है किसका, कि ब्लड की जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो तो यहां निकल जाती है और जो इसकी जो ऑक्सीजन है वो यहां आ जाती है। इससे क्या हुआ, वो जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था ना, उसके अंदर वापस से ऑक्सीजन आ गया और कार्बन डाइऑक्साइड वापस से कहां पहुंच गई? एल्वोलाई से, एल्वोलाई के अंदर। अब क्या होगा, अब वापस से वही प्रोसेस होगा। अब क्या होगा, एक्सहेल, हम सांस को बाहर भी तो छोड़ेंगे, तो क्या होगा, वापस से हमारा जो एल्वोलाई है वो ट्रांसफर करेगा यहाँ पर, जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड है उसको ब्रोंकाई में भेजेगा, ब्रोंकाई से ट्रैकिया में जाएगा, फिर नेजल कैविटी, और हम बाहर छोड़ देंगे। सांस अंदर ली, सांस कहाँ गए, एयर कहाँ गई, लास्ट में एल्वोलाई के पास। एल्वोलाई क्या होता है, उसके ऊपर एक ब्लड वेसल होती है। ब्लड वेसल क्या होती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लाती है, और वहां पर क्या होता है, ऑक्सीजन वहां चला जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड एल्वोलाई के अंदर आ जाता है, और फिर जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको हम एक्सहेल कर देते हैं। सिस्टम क्लियर है क्या? जल्दी बताओ, अरे जल्दी बताओ, क्या इसका हमें सिस्टम समझ आ गया कि सिस्टम, सिस्टम समझ पा रहे हैं क्या हम इसका? है भाई सिस्टम समझ गए क्या या नहीं समझ पा रहे? जल्दी बताओ यार, बताओ एकदम बढ़िया तरीके से कि कैसे हमने लिया, सांस लिया और उसके बाद क्या हुआ एल्वोलाई के बारे में। भैया एल्वोलाई समझ नहीं आ रहा, अरे एल्वोलाई के बारे में बता तो दिया मेरे दोस्त, ब्लड वेसल होती है। अच्छा हाँ, एक बड़ा अच्छा बच्चे ने सवाल पूछा है कि एल्वोलाई में ये ऑक्सीजन कैसे चेंज हुई, मतलब ऑक्सीजन निकल के ब्लड के अंदर ऑटोमेटिक चली गई क्या? ऑटोमेटिक नहीं गई। ये जो आपका ब्लड होता है ना, ब्लड, इसके अंदर क्या होता है, रेड ब्लड सेल, आरबीसी। क्या होता है इसके अंदर? आरबीसी। आरबीसी के अंदर ना एक बहुत ही प्यारी चीज होती है जिसको हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन, वो जो हीमोग्लोबिन होता है ना, वो ऑक्सीजन को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। उन दोनों के बीच में प्रेम संबंध है, हम ऐसा इमेजिन कर लेते हैं, ऐसा होता नहीं है, उन दोनों के अंदर कोई प्रेम संबंध है। तो जैसे ही हीमोग्लोबिन ने देखा अरे भाई ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन वहां से आ गया। ये होता है, मतलब आपको मैं समझा रहा हूं, बट हाँ बेसिकली होता है हीमोग्लोबिन जो होता है वो अट्रैक्ट करता है ऑक्सीजन को, ये होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं खुद से ही ऑक्सीजन इधर आ गई कार्बन डाइऑक्साइड, नहीं, हीमोग्लोबिन की वजह से ये हुआ है ये प्रोसेस। I hope ये एकदम क्लियर हो गया होगा। अच्छा यहाँ पर लिख भी रखा है मैंने कि हीमोग्लोबिन जो होता है ना उसकी वजह से होता है, हीमोग्लोबिन क्या होता है, ऑक्सीजन से बाइंड कर जाता है, ठीक है, जिस वजह से ब्लड के अंदर ऑक्सीजन आ जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड वहां चली जाती है। I hope ये एकदम क्लियर हो गया होगा। क्या किसी को इसमें कुछ भी डाउट है? जल्दी बताएं, क्या किसी को इसमें कुछ भी डाउट है क्या? जल्दी बताओ, बताओ भाई, बताएं। अब एल्वोलाई के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लेते हैं, क्योंकि एल्वोलाई पे बहुत सवाल पूछे जाते हैं। सबसे पहली चीज देख लेते हैं एल्वोलाई क्या होता है। बैलून लाइक और सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है एल्वोलाई। दूसरा पॉइंट क्या है, एल्वोलाई, एक मिनट जरा पेन बदल लेते हैं। Wall of alveoli are only one celled thick and provide a surface where the exchange of gases can take place. मतलब जो एल्वोलाई की वॉल होती है ना बहुत पतली होती है। क्यों? क्योंकि गैस एक्सचेंज होंगी, अगर मोटी वॉल होगी तो कैसे गैस एक्सचेंज होगी। उसके अलावा क्या है, contain an extensive network of blood vessel. ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं जिसकी वजह से जो हमारा जो गैस एक्सचेंज है वो बहुत आसान तरीके से हो जाता है। क्या ये एकदम क्लियर है? इस प्रकार से हमारी दिख रही होती है एल्वोलाई। क्या एकदम ये क्लियर है? क्या आप समझ गए? क्या आप समझ गए क्या? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। हाँ बेटा, जो डायग्राम इंपॉर्टेंट होगा मैं बता दूंगा, टेंशन मत लो। जो भी डायग्राम आपका इंपॉर्टेंट होगा वो मैं आपको बता दूंगा। आपको अभी इतना नहीं सोचना है कि भैया ये डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, मैंने बोला क्या, मैंने बोला इंपॉर्टेंट है, नहीं ना, मत पढ़ो, ठीक है। जब मैं बताऊंगा जो डायग्राम आ सकता है वो डायग्राम मैं बताता चलूंगा। जैसे मैंने अमीबा का बताया, मैंने वो आपको बताया रेस्पिरेशन वाला जो है वो भी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो ऐसे जो इंपॉर्टेंट डायग्राम मैं बताता हूँ, डाइजेशन वाला इंपॉर्टेंट है, तो वो सारे बताते रहेंगे। चलो आगे बढ़े, क्लियर है, समझ गए रेस्पिरेशन हो कैसे रहा है, समझ रहे हो। अब अब देखते हैं कि जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है फिश के अंदर कैसे होता है। देखो फिश के अंदर हम डिटेल में नहीं जाएंगे, ऊपर ऊपर से समझ लेते हैं, क्योंकि इसका सवाल बहुत कम चांसेस है कि पूछा जाता है। बट आप ये समझ लो फिश के अंदर जो गिल्स होते हैं, लंग्स की जगह उसके अंदर क्या होता है, गिल्स होते हैं। हमारे पास क्या है, लंग्स। फिश के ऊपर क्या है, गिल्स। अब जो फिश होता है ना वो क्योंकि वो पानी के अंदर रहती है तो उनका जो ब्रीथिंग रेट होता है ना वो बहुत फास्ट होता है। हम तो देखो नॉर्मली सांस ले रहे हैं, हम तो नॉर्मली सांस ले रहे हैं, बट फिश बहुत जल्दी जल्दी सांस लेती है। क्यों? क्योंकि पानी के अंदर ऑक्सीजन कम होता है, एयर के अंदर तो बहुत सारा ऑक्सीजन है, पानी के अंदर कम, तो उन्हें बहुत सारा पानी लेना पड़ता है, उसके अंदर से ऑक्सीजन निकालनी पड़ती है, तो उनकी जो ब्रीथिंग रेट है वो बहुत ज्यादा फास्ट होती है। बस आपको इतनी चीज समझने की जरूरत है, ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है, बस आप इतना समझते चलना कि availability of oxygen is less in aquatic environment, so the breathing breathing rate of aquatic organism are faster. बस इतना आप याद रखें, क्योंकि इसी के ऊपर ही सवाल पूछा जाता है कि भाई फिश जो होती है वो सांस इतनी ज्यादा क्यों लेती है, फास्ट क्यों लेती है ब्रीथिंग, क्यों? क्योंकि पानी के अंदर ऑक्सीजन कम है। तो बच्चा भी दे देगा यार, आठवीं क्लास का भी बच्चा दे देगा इसका जवाब तो, है ना, तुम तो फिर भी दसवीं के हो। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या ये सारी चीजें एकदम क्लियर हैं? जल्दी बताओ। ट्रांसपोर्टेशन को स्टार्ट करें क्या? हमारा यहाँ पर जो रेस्पिरेशन था वो भी खत्म हो गया। अच्छा डायग्राम आप इंपॉर्टेंट बता रहे हो ना, तो मैं आपको बता देता हूँ, वो रेस्पिरेशन वाला जो डायग्राम है ना वो इंपॉर्टेंट था, उसको आपको ये वाला डायग्राम आपको आना चाहिए, ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ये आपको बनाना आना ही चाहिए, इसकी प्रैक्टिस कर लेना, जो NCERT के अंदर है उस वाले की प्रैक्टिस कर लेना। उसके अलावा डाइजेशन वाला जो डायग्राम था मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, एक मिनट, कहाँ गया, एक डाइजेशन वाला था, हाँ ये वाला भी आपको डायग्राम बनाना आना चाहिए, ठीक है, क्लियर है, ये डायग्राम भी पूछा जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं।
बढ़े क्या ट्रांसपोर्टेशन की तरफ, या कोई बच्चा ब्रेक मांग रहा है? क्या कह रहे हो, ब्रेक चाहिए क्या? हम्म, क्या कह रहे हो, ब्रेक चाहिए? नहीं मिलेगा, आ जाओ <laughs> आ जाओ भाई, पढ़े, ब्रेक ब्रेक नहीं देते हम, फटाफट से हम कोर्स खत्म कराते हैं। ट्रांसपोर्टेशन, अच्छा एक मिनट यार पानी पी लूं, गला दब गया। चलो तुम भी पानी वानी पियो, चलो भाई आ जाओ। अब बात करते हैं ट्रांसपोर्टेशन की। हमने क्या पढ़ा? हमने सबसे पहले पढ़ा न्यूट्रिशन। अच्छा यार खाना वाना आ गया, ग्लूकोज बन गया। ग्लूकोज के बाद हमने क्या पढ़ा कि हमारे जो ब्रीथिंग प्रोसेस है वो कैसे प्रोसेस हो रहा है, मतलब हमारा जो रेस्पिरेशन है वो कैसे हो रहा है, कि भाई हवा आ रही है, फिर एल्वियोलाई की मदद से वो हवा एक्सचेंज हो रही है और ऑक्सीजन बन रहा है। अब हम पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, कि वो जो ब्लड है ना, वो ब्लड कैसे ट्रांसपोर्ट हो रहा है इधर से उधर, कैसे चल रही है सारी चीजें, ट्रांसपोर्टेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन के अंदर ना सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है, क्या है? Transportation is a life process where substance synthesized और absorbed in one part of the body are carried to another part. मतलब किसी भी चीज का एक पार्ट से दूसरी पार्ट के अंदर जाना अपनी बॉडी के अंदर, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ब्लड, क्योंकि सबसे ज्यादा जो चीजों को कैरी करता है ना वो है ब्लड। सारी चीजें ऑलमोस्ट ब्लड के अंदर होती हैं। क्या क्या होती हैं? Food, CO2, O2, metabolic waste, hormone, सब, सब का सब। ब्लड बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, खून बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए खून डोनेट भी करता रहा करो, जिंदगी में कुछ अच्छे काम करोगे तो तुम्हारा ही भला होगा। चलो अब समझते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में। सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है भैया? सर्कुलेटरी सिस्टम कुछ नहीं है, मतलब जो ट्रांसपोर्टेशन के अंदर जो पूरे सिस्टम का यूज हो रहा है ना, उसको हम बोल रहे हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। उसके अंदर तीन चीजें होती हैं। पहली चीज क्या है? ब्लड। ब्लड तो मैंने आपको बता ही दिया, इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा क्या है? ब्लड वेसल। ब्लड वेसल क्या है? ट्यूब। अरे भाई पानी भरना है तो पाइप की जरूरत तो है ना, बिना पाइप के पानी कैसे भरोगे? तो ट्यूब, ब्लड वेसल। और तीसरी चीज है हार्ट। हार्ट का काम क्या होता है? पंपिंग। पंपिंग, पंपिंग होता है हार्ट का काम। लोगों ने हार्ट को ऐसे ही बदनाम कर रखा है कि मेरा तो दिल टूट गया। अरे भाई अगर तेरा दिल टूट गया तो पंप नहीं होगा ब्लड, और ब्लड पंप नहीं होगा तो जिंदा नहीं रहेगा, है ना। दिल को तो वैसे ही बदनाम करते हैं लोग। लोग नहीं लिखते जैसे अपने लैला मजनू को लोग मैसेज लिखते रहते हैं कि अगर तुम मेरी जिंदगी से चले जाओगे तो मेरा तो दिल टूट जाएगा। दिल नहीं टूटेगा, दिल को तुम वैसे ही बदनाम कर रहे हो। दिल का काम तो बेचारा पंपिंग है, दिल को वैसे ही बदनाम कर रखा है। सारी शायरी होती है दिल के ऊपर होती है। क्या है, प्यार दिमाग से होता है, रियलिटी में बताता हूँ, दिल से कुछ नहीं होता। लोग बोलते हैं दिल से सोचो, दिल से कुछ नहीं होता मेरे दोस्त। दिल से सिर्फ एक काम होता है, क्या? पंपिंग। दिल बोलता है कि भाई मुझे तो तुम वैसे ही बदनाम करके रखते हो यार, इसमें मेरी क्या गलती, तुम्हें वो छोड़ के चला गया, मेरी क्या गलती, मेरा काम तो पंपिंग का है, मुझे उस और दुनियादारी से कुछ लेना देना नहीं है। बाकी सारी चीजें तो दिमाग चलाता है बेटा, दिमाग।
तो जो तुम्हें लगता है वो दिल का काम नहीं है। दिल सिर्फ क्या करता है, पंप करता है ब्लड, बाकी तो फिर दुनिया बोलने को तो कुछ भी बोलती है। चलो आगे बढ़ते हैं। ब्लड सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ब्लड से। ब्लड को पढ़ लेते हैं। ब्लड के ना दो टाइप होते हैं, दो पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले होता है ब्लड प्लाज्मा, दूसरी चीज होती है ब्लड क्या कॉर्पसल्स। पहला क्या है प्लाज्मा, दूसरा है ब्लड कॉर्पसल्स। अब ब्लड प्लाज्मा क्या है? ब्लड प्लाज्मा है जो लिक्विड टाइप ऑफ सब्सटेंस है, उसको हम बोलते हैं ब्लड प्लाज्मा। और ये चीजें आपको ऐसे पढ़ने की जरूरत नहीं है कि ब्लड प्लाज्मा के अंदर सीरम होता है और ये होता है, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप बस इतना समझ लो ब्लड के दो टाइप है, ब्लड प्लाज्मा और ब्लड कॉर्पसल्स। प्लाज्मा क्या है? लिक्विड, लिक्विड। और कॉर्पसल्स में तीन चीजें आती हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। क्या? RBC, WBC, platelets. Red blood cell, white blood cell और प्लेटलेट्स। रेड ब्लड सेल क्या करते हैं आपको पता ही है। आरबीसी क्या करता है? आरबीसी का बहुत सिंपल सा टाइप है, बहुत सिंपल सा काम है। क्या? इसके अंदर हीमोग्लोबिन होता है। सबसे पहले तो ऑक्सीजन की सप्लाई वगैरह करने में काम आता है, और आरबीसी की इंपॉर्टेंस वगैरह सब आपको पता ही होंगी। मेजरली इसकी इंपॉर्टेंस है कि आरबीसी कंटेन्स हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन की मदद से ऑक्सीजन की ट्रांसपोर्टेशन हो पाती है, नॉर्मल, ठीक है। दूसरी चीज डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी क्या होता है? कलरलेस, कलरलेस टाइप का लिक्विड होता है, व्हाइट कलर का, मतलब कलरलेस। इसका मेन काम क्या होता है डब्ल्यूबीसी का? डब्ल्यूबीसी क्या होता है ना, आपको प्रोटेक्ट करता है। हाँ, कोई भी वायरस या बैक्टीरिया आता है ना तो उसे खत्म करने की जिम्मेदारी होती है डब्ल्यूबीसी की। तो आपकी इम्यूनिटी पावर को बनाता है डब्ल्यूबीसी। तीसरा प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स क्या करता है? कहीं पे भी चोट लग जाती है, स्क्रैच लग जाता है, खरोच लग जाती है, तो जब आपका कोई कई चीज कट जाती है ना, हार्ट यहाँ से मान लो मेरा कट गया, अब उसे रिपेयर कौन करेगा? प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स रिपेयर कर देती हैं। तो तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है। और एक सवाल पूछा गया था कि ब्लड की इंपॉर्टेंस क्या है, तो ये सारे पॉइंट्स मैंने लिख दिए हैं। सबसे पहली चीज है deliver O2 nutrients to the all body cell. उसके अलावा हार्मोन्स को भी ट्रांसपोर्ट करता है, बॉडी टेम्परेचर को भी मेंटेन करता है, पीएच को भी मेंटेन करता है, फ्लूइड वॉल्यूम को भी मेंटेन करता है, ब्लड लॉस को भी मेंटेन करता है, सारी चीजें। ब्लड कितना इंपॉर्टेंट है, खून, खून बहुत आवश्यक है। तो आप देख सकते हो सारे फंक्शन है। ये आपको मैं ये नहीं कह रहा इनको याद करो, याद करने वाले नहीं, ये सब आपको पता है। अगर आपको डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और प्लेटलेट्स के यूज पता चल गए तो आपको ब्लड के भी यूज पता चल गए, है ना। ये तो एक ट्रिक हो गई ना कि हमें याद करने की जरूरत ही क्या है, हमें तो ये याद है ना कि डब्ल्यूबीसी और आरबीसी और प्लेटलेट्स के यूज क्या होते हैं, तो हम इसको याद क्यों करेंगे, सिंपल। चलो आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। अरे हाँ या ना बोले यार, अच्छा बहुत टाइम हो गया, बता दो यार जोश मीटर क्या है यार, तुम ठंडे पड़ रहे हो, मुझे तो ऐसा लग रहा है। हाँ गलत हूँ या सही हूँ मैं, बताओ यार, गलत हूँ या मैं सही हूँ यार, जल्दी बताओ यार। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि अब तुम में वो जान नहीं है, तुम में वो जुनून नहीं है, तुम में वो जज्बा नहीं है। कहाँ गया वो जज्बा, कहाँ है वो, बताओ यार, बोलो बोलो भाई, है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड कहाँ है, बोलो जल्दी कमेंट करो। 90, 80, 60, 50, 100, 100 रखना है, उससे कम नहीं जाने देना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं, ब्लड हमने खत्म कर दिया, हम बात कर रहे हैं ब्लड वेसल्स की। तो ब्लड वेसल्स जो होती है ना वो कितने टाइप की होती है वो हमको समझना पड़ेगा कि ब्लड वेसल्स वैसे काम क्या करती हैं वो तो आपको पता ही है कि ब्लड वेसल्स ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह ले जाती हैं। बट ब्लड वेसल्स के तीन टाइप होते हैं। हाँ, पहला होता है आर्टरीज, दूसरा होता है वेन्स, तीसरा होता है कैपिलरीज। बहुत इंपॉर्टेंट। आर्टरीज, पहला शब्द क्या है? पहला शब्द क्या है बोलो? आर्टरीज का पहला शब्द क्या है? ए। ए, ए मतलब अवे, ए मतलब अवे, याद रखने की ट्रिक बता रहा हूं। ए मतलब अवे, इसका मतलब है आर्टरीज हमेशा हार्ट से ब्लड को दूर लेकर जाएंगी। क्या समझे? आर्टरीज मतलब अवे, आर्टरीज हमेशा हार्ट से ब्लड को क्या अवे लेके जाएंगी। वेन्स, वेन्स क्या होंगी? वेन्स जो होंगी ना वो आपके ब्लड को हार्ट के टुवर्ड्स लेकर जाएंगी, ये दिल में लेके जाएंगी, ठीक है, हार्ट को लेके गई, हार्ट की तरफ ब्लड को लेके गई। कैपिलरीज, कैपिलरीज क्या होती हैं? कैपिलरीज एक इंटरसेक्शन होता है, वेन्स और आर्टरीज को जो कनेक्ट करता है वो होता है हमारा कैपिलरीज। क्लियर है? Link between arteries and veins, एकदम क्लियर होगा। इसके कुछ पॉइंट्स हैं, एक चीज समझ लेना, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूं और ये आप खुद भी इमेजिन करोगे ना तो आप समझोगे। देखो हार्ट जो है वो ब्लड को पंप करेगा, तो जब वो ब्लड को पंप करेगा तो कितने प्रेशर से ब्लड बाहर जाएगा ना। हाँ, तो इमेजिन करो अब जो मेरी जो लाइनिंग है, मतलब मेरी जब ब्लड हार्ट से दूर जा रहा है तो किसके थ्रू जा रहा है? आर्टरी के थ्रू जा रहा है, आर्टरी के थ्रू जा रहा है ना, आर्टरीज ही तो लेके जाएंगी। तो आर्टरीज में जो ब्लड जाएगा वो हाई प्रेशर में जाएगा, हाँ या ना? हाँ। और इसी वजह से आर्टरीज की जो वॉल होती है ना, जो थिक जो वॉल होती है वो बहुत ज्यादा थिक होती है, बहुत ज्यादा मोटी होती है। समझेंगे, यहां पर लिखा भी हुआ है आर्टरीज के अंदर outer coat is thin but middle coat is thick. जो बीच वाली लेयर होती है बहुत मोटी होती है, क्यों? क्योंकि ब्लड बहुत प्रेशर से जाता है, बहुत ज्यादा प्रेशर से जाता है। याद रखना आर्टरीज के अंदर ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, क्यों? क्योंकि भाई हार्ट से पंप होकर ब्लड जाएगा ना, तो ऑब्वियस सी बात है हाई प्रेशर में आएगा। जबकि जो वेन्स होती है ना, वेन्स, उनकी जो वॉल होती है वो थिक होती है, मतलब थिन होती है, बहुत ज्यादा थिन होती है। देखो इसमें क्या लिखा है, outer coat is thick, middle coat is thin. Middle coat जो होता है वो बहुत पतला होता है, क्यों? क्योंकि प्रेशर बहुत कम है ना, प्रेशर ही बहुत कम है, तो हमारी वॉल थिक करने की जरूरत ही क्या है। उसके अलावा कैपिलरीज में तो कुछ नहीं होता, outer and middle coats are absent, होता ही नहीं है, दोनों में से कुछ नहीं होता है, तो ऐसी है, ठीक है। उसके अलावा सारे पॉइंट्स है आप पढ़ सकते हो, बट एक चीज ये मैंने आपको बताई दी है, यहाँ पर आप नोट डाउन कर लेना। ये देखो, pressure of blood is high, pressure of blood is low, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आर्टरीज के अंदर जो प्रेशर होता है हाई होता है, क्यों? हार्ट से जा रहा है, वेन्स के अंदर बहुत ज्यादा कम होता है। I hope ये एकदम क्लियर हो गया होगा। अगला पॉइंट, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी देख लो। Pure oxygenated blood is passed, but एक ऐसी आर्टरी है जिसमें कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, कौन सी है वो? Pulmonary artery. और सेम यहां पर है, वेन्स के अंदर पता क्या होता है, वेन्स के अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, बट एक ऐसी आर्टरी है जिसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, वो कौन सी है? वो कौन सी है भैया, कहाँ गया वो? गई, वो रही हमारी, ये रही पल्मोनरी वेन।
एकदम क्लियर है? अभी आपको समझ नहीं आ रहा होगा यार भैया ये कौन सी आर्टरी, ये कौन सी वेन, टेंशन मत लो। अभी मैं हार्ट को समझाऊंगा, थोड़ा सा फोकस से सुनना। अगर फोकस से सुनना तो हार्ट एक बार में समझ जाओगे, और अगर एक बार में समझ गए ना तो एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि मजा आ जाएगा। रियलिटी में बता रहा हूँ, सबसे टफेस्ट कॉन्सेप्ट माना जाता है हार्ट का, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है क्या, कि यहां पर क्या होता है ना, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, बट सिर्फ एक ऐसी आर्टरी है जिसको हम बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी, जिसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड जाता है। और यहां पर क्या है, वैसे डीऑक्सीजनेटेड जाता है, बट एक ऐसी वेन है जिसको हम बोलते हैं पल्मोनरी वेन, जिसके अंदर ऑक्सीजनेटेड जाता है। अब इसको समझते हैं एकदम डीपली कि बेसिकली हो क्या रहा है, दिल के अंदर क्या चीजें परफॉर्म हो रही हैं। बट उससे पहले एक फीचर समझ लो, ये क्वेश्चन भी पूछा गया। देखो मैं ना इस लेक्चर के अंदर हर एक लाइन लेकर आया हूं, इस वजह से लेक्चर बड़ा भी है। इसके बाद आपको NCERT पढ़ने की जरूरत नहीं है, और मैं इसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना कॉम्पिटेंसी वाले, वो भी उठाकर लेकर आया हूँ। जैसे एक सवाल है, सवाल क्या आया था कि जो हमारी वेन्स होती है ना, वेन्स, उसके अंदर ना वॉल्व होती है, वॉल्व, ये जो आपको दिख रही है ना, ये होती है वॉल्व, ये वॉल्व है, जबकि आर्टरी के अंदर वॉल्व नहीं होती। तो सवाल पूछा गया था ऐसा क्यों होता है, वाई। तो इसका आंसर पता क्या है, जो हमारी आर्टरी होती है ना, उसके अंदर जो ब्लड का फ्लो होता है ना, वो बहुत हाई प्रेशर से जाता है, जबकि जो हमारी वेन्स होती हैं उसके अंदर प्रेशर जो होता है ना वो कम होता है, जिसकी वजह से जो हमारा ब्लड है ना उसका बैक फ्लो हो सकता है। प्रेशर कम है तो ऐसा भी तो हो सकता है ना ब्लड ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, अचानक से नीचे आ जाए, हो सकता है। तो उसी चीज को प्रिवेंट करने के लिए वेन्स के अंदर ये होता है, ये होता है। ये क्या करते हैं ना, देखो इन्होंने क्या करा, ब्लड फ्लो को प्रिवेंट कर लिया कि भाई ब्लड वापस से पीछे ना चला जाए। समझ गए, एकदम क्लियर है कि भैया वॉल्व्स का क्या काम है, prevent back flow of the blood, ठीक है, एकदम क्लियर है। बैक फ्लो को प्रिवेंट करने के लिए वॉल्व्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जबकि आर्टरीज के अंदर हाई प्रेशर होता है तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है, वो कहेंगे भाई हम तो ऐसे ही पहुंचा देंगे, हम पे तो बहुत प्रेशर है, तुम्हारे पास कम प्रेशर है, तुम लगाओ वॉल्व, हमें तो जरूरत नहीं है। तो ऐसा है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने क्या करा है ना, शॉर्ट फॉर्म के अंदर जो डिफरेंस थे ना उसको समझा दिया है। आप शॉर्ट फॉर्म के अंदर एकदम देख सकते हो कि डिफरेंस क्या कहते हैं। आर्टरी क्या करती है, away from the heart oxygenated blood को लेके जाती है, बट एक अलग होती है आर्टरी, याद है ना, पल्मोनरी आर्टरी। उसके अलावा प्रेशर हाई होता है। जबकि वेन्स क्या करती है, टुवर्ड्स the deoxygenated, और क्या करता है, प्रेशर is low. जबकि कैपिलरीज का मेन काम क्या है, कैपिलरीज करता है एक्सचेंज ऑफ सब्सटेंसेस। कैपिलरीज कहाँ होती है, आर्टरी और वेन्स के बीच में। I hope कि एकदम क्लियर हो गया होगा क्या होती है आर्टरी, क्या होती है वेन और क्या होती है कैपिलरी। इसमें कोई डाउट नहीं बचना चाहिए और जोश एकदम हाई रहना चाहिए। अब बात करते हैं हार्ट का। ये जो दिल है जो धड़कता है, ये दिल का क्या फंक्शनिंग है ये समझते हैं। तो दिल के अंदर ना दो सर्किट होते हैं। पहला सर्किट क्या है, पहला है सिस्टमिक सर्किट, है ना, ये वो वाला सिस्टम नहीं है जो कि तुम बोलते रहते हो, ये है सिस्टम सर्किट, ठीक है, याद रखना। उसके अलावा दूसरा है पल्मोनरी सर्किट। ये दोनों सर्किट है, सर्किट कुछ नहीं, बहुत आसान सी तरीके से समझेंगे, बस आपको फोकस्ड रहना होगा। देखो इमेजिन करते हैं, इमेजिन करते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ जल्दी। देखो इमेजिन करते हैं मेरे पास है खून, है ना, मेरे पास है बहुत अच्छा अच्छा प्योर प्योर ब्लड। तो क्या होता है ना, वो जो मेरा ब्लड है ना, प्योर प्योर ब्लड, वो कहाँ से आ रहा होता है? वो मेरे लंग से आ रहा है, है ना, लंग्स से। क्यों? क्योंकि लंग्स के अंदर मैंने आपको बताया था एल्वोलाई होती है। एल्वोलाई क्या करती है? जितना भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, उसको ऑक्सीजन दे देती है और कार्बन डाइऑक्साइड को खींच लेती है, यही बताया था ना। तो जितना भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है ना, वो कहाँ से आ रहा है? वो आ रहा है मेरा लंग से, ठीक है, लंग से आता है। और इमेजिन करो वो हार्ट के अंदर आ गया, हार्ट के अंदर आ गया। एक चीज याद रखना, जो लेफ्ट वाली हार्ट है ना, उसके अंदर हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा, और जो राइट वाली हार्ट है ना, राइट मतलब हार्ट होती तो यहाँ पर है, बट दो पार्ट्स में डिवाइड होती है, लेफ्ट और राइट में। लेफ्ट में हमेशा ऑक्सीजनेटेड और राइट में डीऑक्सीजनेटेड, ठीक है। अब ये लेफ्ट साइड में आ गया ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब हार्ट क्या करेगा? पंप करेगा। हार्ट ने पंप करा और हार्ट ने क्या करा, हार्ट ने इसको भेज दिया हर एक जगह पे कि भाई तू पैर पे भी चला जा, तू हाथ में भी चला जा, तू यहाँ पे भी चला जा, वहां पे भी चला जा, हर एक जगह पे ब्लड चला गया। अब क्या होगा, अब बहुत ध्यान से देखना, अब क्या होगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। अब जब जब उस ब्लड का यूज होगा तो ऑर्गन्स, ऑर्गन्स में से क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगी। तो अब क्या हुआ, वो जो ब्लड था ना जो ऑक्सीजनेटेड था, अब वो ब्लड क्या हो गया, डीऑक्सीजनेटेड हो गया, है ना, बॉडी से निकलने के बाद डीऑक्सीजनेटेड हो गया। अब वो जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ना, वो वापस से कहां चला गया, हार्ट में, दिल में। अब कहां गया, राइट साइड, दिल के right side, right side of दिल में चला गया कि ठीक है यार, अब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मैं यहां पर आ जाता हूं। अब वो आ गया यहां पर, ठीक है। अब इसके अंदर आ गया सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब हार्ट सोचता है कि यार अब तो मेरे पास गंदा खून है, इस गंदे खून को मुझे शुद्ध भी तो करना है, मैं कैसे करूंगा। तो उसे याद आया, अरे यार मैं इस खून को लंग पे भेज देता हूँ, लंग्स पे भेज देता हूँ वापस से, वो मुझे शुद्ध करके दे देगी। तो जो राइट साइड है ना, यहां से अब खून वापस से जाता है और कहां जाता है, खून जाता है वापस से लंग्स की तरफ। और लंग्स क्या करता है, खून को साफ कर देता है और खून को वापस से भेज देता है। समझ गए? तो यहां पर क्या हुआ, जो ब्लड था ना उसके अंदर दो साइकिल परफॉर्म हुई। एक साइकिल क्या थी, एक साइकिल थी हार्ट से बॉडी के अंदर जाने की और बॉडी से हार्ट में जाने की। इस साइकिल को हम बोलते हैं सिस्टमेटिक सर्किट। सिस्टमेटिक सर्किट ये आपको याद रखना है। पहला है हमारा ये वाला सर्किट जहां से खून जा रहा है हार्ट से बॉडी, बॉडी टू हार्ट, एकदम क्लियर होना चाहिए। आगे बात करते हैं, है ना। मैं सिस्टमेटिक बोल रहा था कि इसका एक्चुअल जो प्रोनाउंसिएशन है वो सिस्टमिक सर्किट, सिस्टमिक सर्किट, ठीक है, सिस्टमिक सर्किट। और दूसरा क्या है, दूसरा है हार्ट से लंग और लंग से हार्ट, ये क्या है, पल्मोनरी सर्किट। दोनों सर्किट आपको याद रखना है। पहला क्या है, हार्ट से कहां गया, बॉडी वापस हार्ट, फिर क्या हार्ट से कहां पे लंग और वापस हार्ट, दो सर्किट। अब समझते हैं कि ये जो हार्ट है ना, इसके अंदर हो क्या रहा है, ऐसा क्या कर रहा है हार्ट, पंप कैसे कर रहा है, समझते हैं। आ जाओ फटाफट से, और इसको हम समझेंगे एक डायग्राम के साथ। आई होप ये डायग्राम आपको विजिबल होगा। थोड़ा जूम इन करूं, बताओ कर दूं क्या भाई? अरे बोल यार, हाँ है ना यार, तुम जोश में नहीं रहते, मजा नहीं आता यार। मेरे को चाहिए जोश, एक फायर, एक जुनून। मेरे दोस्त जब भी तेरे को डर लगे, जब भी तेरे को डिमोटिवेशन हो, तो एक लाइन याद रखना। क्या है लाइन?
यार इसको एग्जाम को, ये जो तूने सपना देखा है ना 95 का, कि तूने क्यों सोचा था, तेरा वाई क्या था, क्यों लाना है 95, क्यों इस एग्जाम को टॉप करना है, पता है ना, पता है ना मार्क्स क्यों लेके आने हैं। अपना वाई क्लियर रखना हमेशा, जब भी डिमोटिवेशन होगा वो जो वाई है तेरा वो बहुत ज्यादा तेरी मदद करेगा। तेरा वाई कुछ भी हो सकता है, भैया पेरेंट्स को प्रूव करके दिखाना है, भैया टीचर को प्रूव करके दिखाना है, भैया न्यूज़पेपर के अंदर फोटो लानी है, कुछ भी हो सकता है। बट उसको स्ट्रांग रख, अपने दिमाग के अंदर रख, एक वाई को चिपका ले, लिख दे और चिपका ले अपनी स्टडी टेबल के सामने। आ जाओ फटाफट से हार्ट के बारे में बात कर रहे थे। अब देखो सबसे पहले समझो, मैं सामने खड़ा हूं, एक है लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट, एक है राइट साइड ऑफ हार्ट, ठीक है। हार्ट के अंदर चार चैम्बर होते हैं। ऊपर वाला जो चैम्बर है, जो ये ऊपर वाले जो चैम्बर्स हैं, इनको हम बोलते हैं एट्रियम या फिर ओरियम या फिर ऑरिकल्स, कुछ भी बोल सकते हो। बहुत सारे लोग ऑरिकल बोलते हैं, कुछ लोग एट्रियम बोलते हैं, कुछ भी बोल सकते हो। हम बोलेंगे यहाँ पर एट्रियम, ठीक है। तो जो लेफ्ट साइड का ऊपर वाला पार्ट है उसको हम बोलेंगे लेफ्ट एट्रियम, और जो राइट साइड का ऊपर वाला पार्ट है उसको हम बोलेंगे राइट एट्रियम, ठीक है। जो नीचे वाला पार्ट है उनको हम बोलते हैं वेंट्रिकल्स। क्या बोलते हैं? वेंट्रिकल्स। तो जो नीचे वाला पार्ट है उसको हम बोलेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल, और जो राइट साइड का नीचे वाला पार्ट है उसको हम बोलेंगे राइट वेंट्रिकल। क्लियर है? हाँ ना बोल यार, हाँ ना बोल, फटाफट से फटाफट से। क्लियर है? राइट लेफ्ट दोनों हो गए, एट्रियम वेंट्रिकल, क्लियर है? चलो चार चैम्बर के अंदर डिवाइड हो गया। अब साइकिल समझना ध्यान से। अब देखो हो क्या रहा है ना, अच्छा वो चीज भी आपको याद रखनी पड़ेगी यहाँ पर कि आर्टरीज क्या करती हैं, आर्टरीज क्या करती हैं, ब्लड को दूर ले जाती हैं दिल से, और वेन्स क्या करती हैं, ब्लड को अंदर लेके आती हैं दिल में, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं, आ जाओ। अब इमेजिन करो लंग से ना खून आ रहा है, लंग से जो अपना जो प्योर ब्लड है ना वो लेकर आ रहा है। कहां से आ रहा है? वो आएगा लेफ्ट साइड से, हमेशा याद रखना, वो आएगा लेफ्ट एट्रियम के अंदर। लेफ्ट एट्रियम में आया यहां से, किसकी मदद से? पल्मोनरी वेन्स की मदद से, क्योंकि आपको पता है खून किससे आता है, खून किससे आता है? वेन्स की मदद से। जो हार्ट की तरफ जो खून आता है किसकी मदद से आता है? वेन्स की मदद से ना। तो कहां से आएगा? पल्मोनरी वेन्स। लेफ्ट एट्रियम में लेकर आ गया। अब लेफ्ट एट्रियम से वो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, खून आ गया लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब यहां से उस खून को पंप मिलेगा और वो खून बाहर निकलेगा यहां से, और वो खून वापस से, ये जो खून है ना ये बाहर निकलेगा, ये निकलेगा कहां पे? ये बाहर निकलेगा। मतलब वो जो ब्लड था ना जो आपका आया था, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया लेफ्ट साइड में, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट एट्रियम में आया, उसके बाद वो आया लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर आया, और उसके बाद वो निकला बाहर, बाहर निकला, ये देखो यहां से, यहां से वो निकलेगा बाहर, ठीक है। और ये बाहर कहां जाएगा? बॉडी की तरफ, आपकी बॉडी की तरफ। साइकिल समझाई थी ना मैंने, सिस्टमिक, सिस्टमिक सर्किट याद रखना। और ये जो है ना, ये, ये जो पूरी जो बॉडी की तरफ लेके जाता है, इसको हम बोलते हैं आयोटा। क्या बोलते हैं हम इसको? आयोटा, या फिर बहुत सारे लोग इसको ऑर्टा भी बोलते हैं। इसकी स्पेलिंग होती है ये A O R T A, aorta. ये क्या है? ये है क्या बताओ, क्या है भैया ये? ये वेन है क्या? ये वेन है क्या? अरे नहीं यार, ये वेन कैसे हो सकती है? ये वेन कैसे हो सकती है? ये तो आर्टरी है।
हार्ट से दूर ले जा रही है ना, तो क्या हुई? आर्टरी। और ये सबसे मेन आर्टरी है, क्या है? आयोटा। याद रखना, आयोटा क्या है? मेन आर्टरी, जो कि हार्ट से पूरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाती है, उसका नाम है आयोटा। क्लियर? अब बॉडी में क्या हुआ कि ठीक है यार, वही ऑक्सीजनेटेड ब्लड खराब हो गया, गंदा हो गया हमारा खून, और उसके बाद खून अब वापस आएगा। अब वापस किस तरफ आएगा? राइट साइड में। कहां पर आएगा? राइट साइड की तरफ, ठीक है। लेफ्ट साइड से निकला और अब राइट साइड की तरफ वापस से आएगा। अब यह है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और ये आ रहा है आपको यहां से, आपको दिख रहा होगा आते हुए, ये आ रहा है अपना यहां से और यहां से, दोनों तरफ से। कहां पर आया? ये आया हमारा राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम से गया कहां पे? हमारा राइट वेंट्रिकल में, नीचे चला गया, राइट वेंट्रिकल में चला गया, ठीक है। और ये जो वेन है ना, जो वेन लेकर आई है बॉडी से, जो हमारे खून को लेकर आई है ना हार्ट की तरफ, उसको हम बोलते हैं वीना कावा। नाम याद रखेंगे, क्या करेंगे? वीना कावा। जो हार्ट से बॉडी में लेके जा रही है उसको हम बोल रहे हैं आयोटा, और जो लेकर आ रही है उसको हम बोल रहे हैं वीना कावा, ठीक है। हार्ट से गई आयोटा, आई वीना कावा। अब वो आ गई हमारे यहाँ पर राइट साइड पे। अब राइट साइड पे हमारे पास है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब वो जो ब्लड है वो कहाँ जाएगा? ऑब्वियसली बात है वो वहां पर जाएगा अपने लंग्स के पास, क्योंकि लंग्स से ही तो हमारे ऑक्सीजन को बाहर निकाला जा सकता है और कार्बन डाइऑक्साइड को ब्रीथ आउट करा जा सकता है और ऑक्सीजन को ब्रीथ इन किया जा सकता है। वही प्रोसेस है, सबको पता है लंग्स का क्या प्रोसेस है। तो अब क्या होगा ना, अब यहां से वो जो था ना हमारा जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वो निकलेगा। आप देख सकते हो यहां से हमारा निकल गया, ये ये निकल गया हमारा। किसकी मदद से? पल्मोनरी आर्टरी की मदद से। किसकी मदद से? पल्मोनरी आर्टरी की मदद से। समझ गए? तो वो जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड था ना, जो लंग से आया था, वो किसकी मदद से आया था? Pulmonary vein. और जो हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गया है लंग्स की तरफ, वो किससे आया है? वो आया है पल्मोनरी आर्टरी की मदद से। क्या हार्ट समझ पाए? मुझे पता है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, फिर से एक बार डिटेल में समझ लेते हैं। एक है हमारे पास लंग्स, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है by the help of pulmonary vein, ठीक है। वो आ जाता है, किस तरफ आता है? लेफ्ट साइड पे। पहले आता है कहां पर? एट्रियम में, एट्रियम से जाता है वेंट्रिकल में, वेंट्रिकल से उसे बाहर निकालते हैं किसकी मदद से? आयोटा की मदद से। आयोटा से वो हमारी पूरी बॉडी के अंदर चला जाता है। अब बॉडी से तो खून थोड़ा गंदा हो गया, अब वो खून वापस से आता है किसकी मदद से? वीना कावा की मदद से। वीना कावा से वो मिलके कहां पे आ जाता है? अपने राइट साइड पे। अब वो आया राइट साइड पे। अब राइट साइड से वो कहां जाएगा? लंग में वापस से। और लंग में कैसे जाएगा? पल्मोनरी आर्टरी की मदद से। ये आप देख सकते हो पल्मोनरी आर्टरी की मदद से। ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा गया है, इसकी लेबलिंग भी इंपॉर्टेंट है, आपको हर एक चीज सही मार्क करनी है। ये वीना कावा भी आपको याद रखना है, आपको पल्मोनरी वेन भी याद रखनी है, आपको पल्मोनरी आर्टरी भी याद रखनी है, आपको सब कुछ याद रखना है जितना मैंने आपको यहाँ पर समझाया।
वरना नंबर कट सकते हैं। ये one of the most difficult topic है, बट I hope कि आपको एक बार में समझ आ गया हो, पूरी फंक्शनिंग समझा दी है हार्ट की कि कैसे चीजों को पंप करता है, कौन सी वेन होती है, कैसे पूरा प्रोसेस होता है, हर एक चीज आपको डिटेल में मैंने समझा दी है। I hope आपको समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो यहाँ पर एक और बार मैं आपको दिखा देता हूं। देखो ये आया आपके लंग से ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, किस तरफ आया, लेफ्ट की साइड पे, ठीक है, लेफ्ट साइड पे आया। अब लेफ्ट से यहां से वो गया किसकी मदद से, आयोटा की मदद से। आयोटा की मदद से वो कहां पे गया, बॉडी ऑर्गन से। बॉडी ऑर्गन से वापस आया हार्ट में, किसकी मदद से, वीना कावा की मदद से। वीना कावा की मदद से आ गया वापस। अब कहां पर आया, राइट साइड में। एक मिनट क्या हो गया भाई, हाँ, अब आया वो राइट साइड में वीना कावा की मदद से। अब उसे कहां जाना है, लंग में जाना है। तो लंग में वो गया, वापस से कहां गया वो, लंग में, किसकी मदद से, पल्मोनरी आर्टरी की मदद से। और वो लंग में गया, फिर यहां पर वापस से वो जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो गया और फिर वो वापस आ गया। क्लियर है, क्लियर है। कितनी कॉम्प्लिकेटेड साइकिल है ना, बट समझ गए हो गया I hope. मुझे पता है कि थोड़े लोगों को कह रहे होंगे यार भैया ये तो बहुत टफ है। टफ नहीं है मेरी जान, टफ नहीं है, टफ तो कुछ होता भी नहीं है। क्योंकि आ, मैंने ऐसे भी स्टूडेंट्स को देखा है जो कि बोर्ड एग्जाम से दो दो महीने पहले पढ़े हैं और उन्होंने भी नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट लाए हैं। तो टफ तो कुछ नहीं होता, अगर आप फोकस से चीज़ों को समझ लोगे तो टफ तो कुछ नहीं है ना। तो I hope ये क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ये हमारी पूरी फंक्शनिंग थी। एक चीज समझ लेना कि हमारे अंदर, ह्यूमन के अंदर डबल सर्कुलेशन होता है। डबल सर्कुलेशन मतलब एक बार जो खून है ना वो हार्ट में दो टाइम्स जाता है, दो टाइम्स जाता है। कैसे? एक बार जो खून था वो आया आया बॉडी में गया और फिर वापस में हार्ट में आया, फिर वापस गया। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन, जिसके अंदर हार्ट के अंदर जो खून है वो दो बार आता है। एक साइकिल के अंदर जब खून दो बार आता है तो उसको हम बोलते हैं क्या, डबल सर्कुलेशन। सिंगल सर्कुलेशन कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर होता है जिसके अंदर एक ही बार आता है, खून जो है वो एक ही बार आता है। तो I hope ये डबल और सिंगल सर्कुलेशन आप समझ गए होंगे। अगर आपसे कोई भी पूछेगा तो आप उसको ऐसे जवाब दे दोगे कि हाँ यार हमें तो पता है, Prashant भैया ने हमें तो बताया हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। आगे क्या है एक बार फटाफट से देख लेते हैं। हाँ, अब ये एक सवाल पूछा गया था, इस सवाल पे भी स्टार मार्क कर लेंगे फटाफट से। सवाल क्या है, पढ़ो जल्दी फटाफट से। Why we need chambers in the heart, चार चैम्बर्स क्यों हैं? सोच रहे होगे ना भैया, एट्रियम वेंट्रिकल क्या काम के, चार चैम्बर क्यों बना, एक से कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस क्या है? पहली चीज, to prevent mixing of oxygenated and deoxygenated blood, वो दोनों मिक्स नहीं होने चाहिए सबसे पहली चीज। दूसरी चीज क्या है, more oxygen will be supplied to the body organ. जब इतने सारे चीजों में डिवाइड कर दिया है तो जो बॉडी ऑर्गन्स के अंदर जो ऑक्सीजन जाएगी वो कितनी स्पीड से जाएगी, जल्दी जल्दी जाएगी, ऑब्वियसली बात है। उसके अलावा क्या है, highly efficient supply to the oxygen to the body, मतलब ऑक्सीजन की जो सप्लाई है, यहाँ पर ऑफ लिख देना, यहाँ पर लिख देना ऑफ सप्लाई of oxygen to the body. अगला पॉइंट क्या है? More respiration leading more energy. जितना जल्दी रेस्पिरेशन होगा उतनी ज्यादा ताकत आएगी और उतने अच्छी तरीके से हम पढ़ाई कर पाएंगे। हाँ या ना बोले यार, समझ आ गया होगा I hope. ये चार पॉइंट इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछा गया है, सीबीएसई में भी आया है, इवन एसएससी बोर्ड के अंदर भी आया है, बहुत सारे बोर्ड के अंदर सवाल पूछा जा चुका है। तो अब बात करते हैं लिम्फ की। ये जो टॉपिक है ना, ये थोड़ा सा मतलब हर स्कूल में नहीं कराया जाता लिम्फ का, तो बट ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि मैंने एक दो साल में देखा है इसका सवाल आ रहा है। तो लिम्फ क्या होता है? देखो लिम्फ कुछ नहीं होता, एक कलरलेस फ्लूइड होता है, आप ये समझ लो पानी की तरह एक फ्लूइड होता है, ब्लड की तरह एक फ्लूइड होता है, बट उसका कोई कलर नहीं होता, वो होता है लिम्फ। तो एक पूरा सिस्टम होता है जिसको हम बोलते हैं लिम्फेटिक सिस्टम। अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि लिम्फेटिक सिस्टम इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके कुछ सिग्निफिकेंस है। क्यों, देखते हैं। सबसे पहले लिम्फेटिक सिस्टम के तीन कंपोनेंट होते हैं। सबसे पहला होता है लिम्फ फ्लूइड, जो फ्लूइड होता है वो। दूसरी चीज है लिम्फ की वेसल्स, जिनकी मदद से वो फ्लूइड ट्रांसफर करता है। और तीसरी चीज क्या है, लिम्फ नोड्स, जहां पर लिम्फ एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, उसको हम बोलते हैं लिम्फ नोड्स। जैसे कि ह्यूमन बॉडी के अंदर बहुत सारे लिम्फ नोड्स होते हैं अलग-अलग जगह पे, आप देख सकते हो इतने सारे आपको ये दिख रहे हैं पॉइंट से सारे लिम्फ नोड्स हैं। अगर मैं थोड़ा सा बड़ा करूं तो आप देख सकते हो बहुत सारे लिम्फ नोड्स आपको दिख जाएंगे। ये जो डायग्राम है आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके NCERT में भी नहीं है, बट हाँ लिम्फ वाला टॉपिक आपके NCERT में है तो मैं आपको करा रहा हूं। अब देखो इंपॉर्टेंस क्या है, ये जो लिम्फेटिक सिस्टम है इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, सब क्यों बोलते हैं लिम्फेटिक सिस्टम, क्यों, देखते हैं। तीन इंपॉर्टेंस है इसके। सबसे पहला देखते चलना मेरे साथ, सबसे पहला क्या है, फ्लूइड बैलेंस। सबसे पहले तो जो फ्लूइड है ना उसको बैलेंस करने के लिए काम आता है, जितना भी एक्सेस वाटर है उसको निकाल लेता है फ्लूइड। तो जो आपका जो फ्लूइड बैलेंस है ना उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरी बॉडी के फ्लूइड बैलेंस के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या, लिम्फ। उसके अलावा क्या है, फैट ट्रांसपोर्ट। जो लिम्फ होता है ना वो जो बॉडी का जो फैट है ना उसको भी ट्रांसपोर्ट कराने काम आता है। जो भी आपका डाइजेस्टेड एंड अब्सॉर्ब फैट होता है ना वो लिम्फ की मदद से ही ट्रांसपोर्ट कर पाता है, ठीक है। उसके अलावा क्या है, इम्यून सिस्टम। लिम्फ आपके इम्यून सिस्टम के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि जो लिम्फ फ्लूइड होता है ना, जितने भी आपके जो बाहर के वायरसेस वगैरह होते हैं ना उनको वो बॉडी से बाहर निकाल देता है लिम्फेटिक सिस्टम की मदद से। तीन चीजें हैं, क्या है, सबसे पहला क्या है हमारा फ्लूइड बैलेंस, कि भाई फ्लूइड को बैलेंस रखेगा। दूसरी चीज क्या है, फैट को ट्रांसपोर्ट कर लेगा। तीसरी चीज क्या है, इम्यून सिस्टम की, भाई इम्यून सिस्टम तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तीनों चीजें लिम्फेटिक सिस्टम, सवाल पूछा जाता है इंपॉर्टेंस ऑफ लिम्फेटिक सिस्टम, याद रखना तीन पॉइंट। I hope समझ गए होंगे लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, अब हम बात करेंगे ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। हमने पूरा ट्रांसपोर्टेशन खत्म, खत्म कर लिया इन ह्यूमन, हमने सब कुछ पढ़ लिया कि भाई ब्लड कैसे करते हैं पंप और अपना हार्ट कैसे काम करता है, वेंट्रिकल ऑरिकल वॉरिकल सब पढ़ लिया। उसके अलावा हमने ब्लड वेसल्स के टाइप भी पढ़ लिया, हमने ये भी पढ़ लिया, लिम्फेटिक सिस्टम भी पढ़ लिया। अब हम बात कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है प्लांट के अंदर। तो दो चीजें हैं, बस दो चीजें, दो चीजें बहुत सिंपल है। क्या है, एक तो जाइलम, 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 ध्यान रखना स्पेलिंग याद रखना, जाइलम। और एक है क्या, फ्लोएम। क्या है एक फ्लोएम, एक है जाइलम, एक है फ्लोएम। जाइलम क्या करता है, जो भी आपका पानी है ना, जो पानी प्लांट के रूट में होता है, उस पानी को ऊपर लेकर आना होता है लीव्स तक, तो वो कौन करवाता है? जाइलम। और लीव्स पे खाना बनता है, ग्लूकोज बनता है सनलाइट की मदद से, स्टार्टिंग में समझा था। उस खाने का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कौन कर रहा है? वो कर रहा है हमारा फ्लोएम। तो कॉमन डेफिनेशंस क्या होंगी, बहुत ध्यान से समझ लेना। जाइलम क्या करता है? It conducts water and minerals from root to leaves. इसका बाद सिंपल सा काम है कि भाई पानी और मिनरल को मैं तो भैया रूट से और ऊपर ले जाऊंगा, ठीक है, इतना काम है। अब फ्लोएम बोलता है मेरा तो बहुत इंपॉर्टेंट काम है, मैं क्या करूंगा, it conducts food from leaves to all part of the plant. मतलब जो खाना बना है ना, जो लीव के ऊपर जो ग्लूकोज बना है, उसको हर एक जगह पे पहुंचा देगा। समझ गए? जाइलम फ्लोएम। जाइलम क्या कर रहा है? पानी। ये क्या कर रहा है? फूड। अब इसका डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा गया, यहाँ पर स्टार मार्क कर लेंगे। अब देखें पहला डिफरेंस जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है? ट्रांसपोर्टेशन is unidirectional. एक चीज याद रखना कि जो ट्रांसपोर्टेशन होता है ना जाइलम के अंदर पानी का, वो यूनिडायरेक्शनल है। मतलब अगर पानी चढ़ेगा ना, इमेजिन करो ये है, अब पानी ऊपर ही चढ़ेगा, ऐसा नहीं कि पानी नीचे भी ट्रांसफर हो सकता है ऊपर भी हो सकता है, नहीं, एक ही डायरेक्शन में होगा, या तो ऊपर या तो नीचे, और ऊपर ही होता है वो आपको पता है, ठीक है, यूनिडायरेक्शनल। जबकि जो फ्लोएम है ना वो मल्टी डायरेक्शनल होता है, बाई डायरेक्शनल होता है, क्योंकि खाना तो हर एक डायरेक्शन में देना होता है ना, ऊपर भी नीचे भी, तो जो फ्लोएम होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है। I hope ये एकदम क्लियर हो गया होगा। उसके अलावा क्या है, आप ये भी पढ़ सकते हो कि it is composed of mainly dead elements, जबकि ये कंपोज्ड होता है लिविंग एलिमेंट्स की मदद से। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो तीन पॉइंट भी अगर याद कर लोगे ना तो सारी चीजें बन जाएंगी। ये फोर्थ पॉइंट आपको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, याद करने की जरूरत नहीं है, बार बार ये सवाल नहीं पूछा जाता क्योंकि थोड़ा सा आउट ऑफ NCERT चला जाता है, बट ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद रखेंगे, ठीक है। I hope difference समझ गए होंगे। जाइलम क्या कर रहा है? पानी को एक डायरेक्शन में। फ्लोएम क्या कर रहा है? फ्लोएम क्या कर रहा है भाई? फूड को दोनों डायरेक्शन, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूं। आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन क्या होता है? एक्सेस ऑफ वाटर, जितना भी पानी बचा हुआ है उस पानी को बाहर फेंक देना, वो क्या होता है? ट्रांसपिरेशन। ये तो हमें पता था। अब ट्रांसपिरेशन इंपॉर्टेंट क्यों है? मैंने आपको बोला था ना मैं चैप्टर के बाद में बताऊंगा कि ट्रांसपिरेशन इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। एक मिनट, यहां पर कहीं पर लिखा भी होगा, मैं आपको दिखा देता हूं कहां गया। हाँ, फंक्शन ऑफ ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन इतना इंपॉर्टेंट क्यों? What is the value? Transpiration important है क्यों? क्योंकि इमेजिन करो एक पत्ती है, ठीक है, उसके ऊपर वाटर आ गया। अब पानी जो है वहां पर ऑलरेडी प्रेजेंट है बहुत सारा, एक्सेस ऑफ वाटर वहां पर है, और अगर ट्रांसपिरेशन नहीं होता तो क्या प्लांट जो पानी जो जड़ों से खींचता है क्या वो खींच पाएगा? नहीं, क्योंकि पानी कैसे जाता है? वो जाता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। आपके घर के ऊपर टंकी लगी हुई है, उस टंकी से आपके सर सारे जितने भी घर के नल है उनमें पानी आता है। कैसे? क्योंकि वो हाई प्रेशर पे है और उस हाई प्रेशर से आपके लो प्रेशर में पानी आ रहा है। अगर आप ट्रांसपिरेशन ही नहीं होगा और ऊपर लीफ के वहां पर अगर लो प्रेशर ही क्रिएट नहीं होगा तो पानी रूट से ऊपर कैसे आएगा? समझ रहे हो बात को?
तो जो ट्रांसपिरेशन है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि उसी की मदद से पानी का अब्जॉर्प्शन हो पाता है ऊपर की तरफ। अगर ट्रांसपिरेशन नहीं होगा तो ऊपर लो प्रेशर नहीं बनेगा और पानी ऊपर ही नहीं चढ़ पाएगा। तो पहला पॉइंट क्या है? Transpiration helps in absorption and upward movement of water, याद रखना। और अगर कोई पूछ भी लेना कि कैसे मदद करता है तो समझा देना लो प्रेशर हाई प्रेशर वाला गेम जो मैंने अभी आपको समझाया टंकी वाला एग्जांपल से, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर लेना। उसके अलावा क्या है, it also helps in temperature regulation, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि यार देखो ट्रांसपिरेशन होगा, पानी निकलेगा तो जो प्लांट है ना उसका टेम्परेचर भी मेंटेन रहता है। उसके अलावा क्या है, transpiration helps to get rid of excess water, ये तो इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको पता ही है। ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है फंक्शन ऑफ ट्रांसपिरेशन, याद रखेंगे ट्रांसपिरेशन इंपॉर्टेंट है। आपको जाइलम फ्लोएम के बारे में बता दिया। अब एक चीज मैं बता देता हूँ कि जो फ्लोएम का जो प्रोसेस है ना, फूड को इधर उधर ट्रांसफर करना, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलोकेशन। ट्रांसलोकेशन अगर आपसे कोई भी पूछ ले ट्रांसलोकेशन की डेफिनेशन तो याद रखना यही है कि upward and downward movement of the food with the help of phloem, वो होती है ट्रांसलोकेशन। कोई भी पूछ ले, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। एक बार पेपर में पूछा भी गया था, किसी के साथ प्री बोर्ड थे, पिछले, पिछले साल की बात थी, और स्टूडेंट मुझसे पूछ रहा है कि भैया यार ये आया ट्रांसलोकेशन, ये तो NCERT में नहीं है। मैंने कहा अरे मूर्ख बालक, ये कैसा सवाल है, NCERT में सब है। ट्रांसलोकेशन का मतलब है कि upward and downward movement of the food by the help of phloem, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। ये I hope ये आपको समझ आ गया होगा। उसके अलावा जो फ्लोएम है ना वो कुछ चार प्रकार के अपने सेल्स होते हैं जिनकी मदद से वो काम कर पाता है, जो आपको शायद पता भी होंगे, नहीं भी पता है तो इनको याद करने की ऐसा जरूरत नहीं है, पेपर के अंदर नहीं पूछा जाता, बट फिर भी मैं बता देता हूँ। एक होता है सीव ट्यूब, एक होता है कंपेनियन सेल, एक होता है फ्लोएम पेरेन्काइमा और एक होता है फ्लोएम फाइबर। ये चार होते हैं, आप इनके नाम याद कर लोगे उतने से भी काम चल जाएगा। That is more than enough. I hope ये एकदम क्लियर हो गया होगा। अब बात कर रहे हैं हमारी फाइनल चीज, एक्सक्रीशन। हमने न्यूट्रिशन लिया, हमने बर्गर खाया, बर्गर खा के हमने डाइजेस्ट कर लिया बर्गर, उसके बाद हमने रेस्पिरेशन करा, फिर उस जो बर्गर से एनर्जी आई थी उसको हमने ट्रांसपोर्ट भी करा दिया हार्ट की मदद से। अब जो बर्गर में वेस्ट था उस वेस्ट को भी तो बाहर निकालेंगे by the help of excretion. तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं एक्सक्रीशन का फंडा। एक्सक्रीशन होता क्या है? बहुत सिंपल है। Excretion is the process by which organism expel metabolic waste. एक चीज याद रखना, excretion is different from egestion. Egestion समझते हो ना, जो मैंने आपको पढ़ाया था शुरू में, खाना खाया, डाइजेस्ट हुआ, एसिमिलेट हुआ और फिर इजेक्ट कर दिया, वो अलग है। इजेशन होता है सॉलिड वेस्ट को बाहर निकालना, जबकि एक्सक्रीशन होता है किसी भी प्रकार के वेस्ट को बाहर निकालना, चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड हो, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो कुछ भी हो। इसके अंदर सारे नाइट्रोजन कंपाउंड भी आते हैं।
तो एक्सक्रीशन बहुत बड़ी चीज है, जबकि इजेशन बहुत छोटी चीज है, ठीक है। तो एक्सक्रीशन के अंदर क्या आता है, मेटाबॉलिक वेस्ट आता है, carbon dioxide, excess of mineral salt और एक्सेस वाटर, नाइट्रोजनस कंपाउंड भी आते हैं, जैसे कि अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड। ये इंपॉर्टेंट है कि नाइट्रोजनस वेस्ट जो होते हैं वो बॉडी से निकलते हैं बाय the help of क्या, एक्सक्रीशन। इस पूरे प्रोसेस को समझेंगे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, दिमाग को खोल के रखना। मुझे पता है ये एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, इसलिए इसको मैं थोड़ा सा ढंग से समझाने की कोशिश करूंगा। बस आपको ना फोकस बनाए रखना है, है ना, थोड़ी देर, थोड़ी देर ना, बस पंद्रह मिनट और, पंद्रह मिनट और फोकस बना लो। चैप्टर को tata bye bye good bye करने वाले, गुड बाय करने वाले, बस आप पंद्रह मिनट और फोकस बना लो, ठीक है। आ जाओ, अब देखो जल्दी आए, जल्दी आए, आ गया फोकस, आ गया। जोश, जोश कैसा है भैया, जोश कैसा है, जोश कैसा है बताएं। हाई है, एकदम हाई है। चलो देखो एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, सबसे पहले आप उसको समझ लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक्सक्रीटरी सिस्टम ना आपका कैसे होता है, आपकी दो किडनीज होती हैं, ठीक है, आपकी किडनीज होती हैं, आपका ये, अ, यूरिनरी ब्लैडर होता है और ये आपकी यूरेटर्स होती हैं। I hope इतना आपको आइडिया होगा, नहीं आइडिया कोई बात नहीं, बिल्कुल डिटेल में पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप समझना सबसे पहले हो क्या रहा है ना, आपका जो ब्लड है ना, जो आपके ब्लड के अंदर बहुत सारी इंप्योरिटीज है, नाइट्रोजन कंपाउंड है, वो ब्लड आता है यहाँ से, वो ब्लड आता है यहाँ से, ये आपका आ रहा है ब्लड। अब वो जो ब्लड है ना वो नीचे की तरफ बिल्कुल आ रहा है, अब वो ब्लड आया, अब वो जो ब्लड है ना वो कहाँ गया, वो गया आपकी किडनीज के अंदर, वो कहाँ गया, वो गया आपकी ये किडनीज के अंदर, एक इधर गया, एक इधर गया। अब किडनी के अंदर क्या होता है, किडनी के अंदर होता है प्योरिफिकेशन। क्या होता है, प्योरिफिकेशन। जितना भी खून के अंदर जो इंप्योरिटीज है ना और जो वेस्ट वाटर है उसको किडनी अलग कर लेगी, और जो सही खून है उसको किडनी अलग कर लेगी। तो जो सही खून है ना उसको तो भाई किडनी वापस भेज देती है, कहती है भाई tata bye bye good bye, हमारा आपका इतना ही था। बट जो वेस्ट सब्सटेंसेस होते हैं ना उनको क्या करता है, उनको वो भेज देती है यूरेटर। ये जो पाइप दिख रहे हैं ना इनको हम बोलते हैं यूरेटर। क्या बोलते हैं, यूरेटर। यूरेटर की मदद से नीचे भेज देती है कहां पे, यूरिनरी ब्लैडर पे, ठीक है। यूरिनरी ब्लैडर पे जो होता है आपका जो वेस्ट होता है वाटर के फॉर्मेट में वो स्टोर होता है, और आप जब जाते हो बाथरूम तो वो आपके यूरेथ्रा की मदद से बाहर निकल जाता है। I hope ये क्लियर है कि ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम कैसे चल रहा है। मेन फंक्शन कहाँ है, किडनी के अंदर। अब हम पढ़ेंगे कि किडनी में बेसिकली हो क्या रहा है, किडनी कैसे कर दे रही है, है ना, ये जो ब्लड का प्योरिफिकेशन का काम है किडनी कैसे कर रही है उसको हम समझेंगे। बट उससे पहले फंक्शन ऑफ किडनी समझ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला excretion of waste and other foreign substances, पता ही है। Regulation of the blood ionic composition, regulation of the blood pH बहुत इंपॉर्टेंट है। किडनी की मदद से एक तो वेस्ट सब्सटेंस बाहर निकलते हैं, ब्लड का पीएच भी बनता है, पीएच भी बहुत इंपॉर्टेंट है ब्लड का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लेना। उसके अलावा क्या है, प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन्स, उसके बाद regulation of the blood pressure, उसके बाद regulation of the blood volume, सारी चीजें किडनी कर रही है। किडनी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, है ना। किडनी भैया बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो चार पांच पॉइंट है ना, इसके याद कर लेना, क्योंकि फंक्शंस ऑफ किडनी भी बहुत बार पूछे जाते हैं, किडनी की क्या क्या इंपॉर्टेंस है वो भी पूछी जाती है, याद कर लेना। अब समझते हैं किडनी के अंदर बेसिकली हो क्या रहा है, बट I hope ये आप समझ गए होंगे कि यहाँ से खून आया, यहाँ से आपका खून आया, और वो खून कहाँ से आया, आपका ओराटा से आ रहा है, आयोटा सॉरी आयोटा की मदद से वो खून आ रहा है, और वो खून जा रहा है कहाँ पे, किडनी में। किडनी से जो सही ब्लड था वो तो वापस चला गया, वो वापस चला गया, आप देख सकते हो यहाँ से वो जो ब्लड था वीना कावा की मदद से वो ब्लड वापस चला गया, बट जो वेस्ट था ना वो यूरेटर की मदद से, ये यूरेटर थे और यहाँ पर यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर हो गया। यहाँ क्लियर है ना। अब चलो आ जाओ किडनी। अब पढ़ते हैं किडनी। किडनी के अंदर ना एक बहुत ही प्यारी चीज होती है जिसको हम बोलते हैं नेफ्रॉन, और ये नेफ्रॉन ना मिलियंस में होते हैं किडनी के अंदर, मतलब बहुत सारे होते हैं। यहाँ पर लिखा भी होगा शायद, I hope कि जो बहुत सारे, अच्छा यहाँ लिखा नहीं है, बट बहुत सारे मतलब मिलियंस के अंदर नेफ्रॉन होते हैं। कहाँ पे, किडनी के अंदर। और सारा गेम नेफ्रॉन का होता है। अगर आपने नेफ्रॉन को समझ लिया तो आप सब कुछ समझ जाओगे। अब मुझसे मत पूछना क्या भैया डायग्राम आ सकता है, मैं तो बोल दूंगा आ सकता है, बट मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ क्या तुम बना सकते हो, <laughs> सवाल मेरा ये है। बट हाँ यार देखो, इस डायग्राम को प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि मैंने देखा है कभी कभार पूछा जा सकता है। अब तुम बोलोगे यार Prashant bhaiya कैसे हो पाएगा, थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करो, जैसा बन पाता है बना दो। तो अब समझते हैं नेफ्रॉन वर्किंग कैसी है, क्योंकि अगर तुम वर्किंग अच्छी तरीके से लिख के आओगे नंबर ऑटोमेटिक मिलेंगे। आ जाओ, चलो भाई वर्किंग देखी जाए। है भाई बताओ यार, जोश सही है क्या आपका? अब देखो वर्किंग क्या है। <clears throat> आपका जो खून था जिसके अंदर बहुत सारी इंप्योरिटीज थी, वो खून आया, वो खून आया किडनी के अंदर। अब किडनी के अंदर नेफ्रॉन था, नेफ्रॉन के अंदर पता है क्या होता है, एक चीज होती है जिसको हम बोलते हैं बोमन कैप्सूल। क्या बोलते हैं हम? Bowman capsule. ये जो है ना पार्ट, ये होता है बोमन कैप्सूल। बोमन कैप्सूल के अंदर क्या होता है, उसके अंदर होते हैं हमारे ग्लोमेरुलस। ये है आपके ग्लोमेरुलस, ठीक है। तो ये जो ग्लोमेरुलस होते हैं ना, यहां पर आपका आया ब्लड और ये आया अपने बोमन कैप्सूल के अंदर। अब यहां पर आपका जो ब्लड है उसकी प्योरिफिकेशन हो जाती है स्टार्ट, यहां से हो जाती है आपकी एक्चुअल प्योरिफिकेशन स्टार्ट। क्यों? क्योंकि इसका एक प्रोसेस होता है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, पहले उसको समझते हैं, उसके बाद हम एक एक करके स्टेप्स करेंगे। सबसे पहले ब्लड आया हमारी बोमन कैप्सूल के अंदर। इस बोमन कैप्सूल के अंदर होता क्या है, वो है हमारा स्टेप नंबर वन, जिसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ यार, शब्द याद करने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे। अगर तुमसे शब्द याद नहीं हो रहा ना ग्लोमेरुलर, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसा करो फिल्ट्रेशन याद कर लो, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कि याद नहीं कर पाते, भूल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फिल्ट्रेशन याद कर लो। बस आप इतना याद करो कि हाँ यार एक बोमन कैप्सूल थी, उस कैप्सूल के अंदर जो हमारा ब्लड आता है तो फिल्ट्रेशन होता है। फिल्ट्रेशन कैसे होता है, जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट होता है ना, जितना भी नाइट्रोजन वेस्ट होता है, water, amino acid, excessive salt, जो भी होता है, वो उस ब्लड से बाहर खींच लिया जाता है और वो जो ट्यूब है ना, उस ट्यूब में भेज दिया जाता है। इसको पढ़ लो एक बार कि from the blood are filtered and initial filtered enters into Bowman capsule of the nephron. मतलब ये आप देख रहे हो, ये आप देख रहे हो, यहाँ पर जो ब्लड है ना वो आया और जितनी भी इंप्योरिटीज थी ना वो बोमन कैप्सूल ने खींच ली और यहाँ से वो इंप्योरिटीज चली गई। जितनी भी इंप्योरिटीज थी, जो एक्सेसिव वाटर था, जो नाइट्रोजन कंपाउंड था, सब कुछ खींच लिया बोमन कैप्सूल ने। ये क्या हुआ? हमारा फिल्ट्रेशन। पहला फिल्ट्रेशन यहाँ पर होता है। अब होता क्या है ना कि बहुत बार बोमन कैप्सूल जो है ना बहुत सारी अच्छी चीजें भी खींच लेता है। मतलब ब्लड के अंदर ग्लूकोज था, गलती से वो भी खींच लिया। अब भाई खून तो कह रहा है यार मुझे मेरा जो ग्लूकोज है वो तो लौटाओ, नाइट्रोजन कंपाउंड तो तुमने खींच लिया बट मुझे अपना ग्लूकोज तो चाहिए। तो अब क्या होता है, अब होता है रीअब्सॉर्प्शन। रीअब्सॉर्प्शन अब देखते हैं स्टेप नंबर टू, बहुत ध्यान से देखना। स्टेप नंबर टू है हमारा सेलेक्टिव रीअब्सॉर्प्शन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसके अंदर क्या हो रहा है, अब बोमन कैप्सूल से निकल गया वेस्ट और खून भी जो अपनी जो ब्लड वेसल है वो भी उसके अराउंड चल रही है। जो भी इंपॉर्टेंट सब्सटेंस था ना जो कि बोमन कैप्सूल ने खींच लिया था, जैसे कि हमारा बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज होती है ग्लूकोज ग्लूकोज, वो जो उसने खींच लिया था, अब वो सेलेक्टिव अब्जॉर्प्शन के अंदर उस चीज को वापस से ले लेगा। जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज थी, जैसे कि useful substances like glucose, amino acid, salts, major amount of water, वो सारी चीजें क्या होता है ब्लड के अंदर वापस चला जाता है। इसको हम बोलते हैं क्या, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। याद रखना। एक बार वापस से आपको मैं डायग्राम दिखाता हूँ, जस्ट अ मिनट, कहाँ गया डायग्राम? हाँ, अब देखो ये जो आप देख रहे हो ना वायर यहाँ पर ऐसे ऐसे लपेटी जा रही है, ये वायर नहीं आपकी वो है ब्लड वेसल, ये आपकी जो ब्लड वेसल ऐसे ऐसे लपेटी जा रही है रेड कलर में, यहाँ पर क्या हो रहा है रीअब्सॉर्प्शन। क्या हो रहा है भैया? रीअब्सॉर्प्शन। याद रखें, याद रखें क्या है रीअब्सॉर्प्शन, ठीक है। अब यहाँ पर आपका पूरा का पूरा रीअब्सॉर्प्शन आपका होता है, होता है, होता है, होता है, होता है। अब एक लास्ट स्टेप बचता है। अब देखते हैं एक लास्ट स्टेप। ये तीनों स्टेप ना आपको याद रखने पड़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तीसरा स्टेप है ट्यूबुलर क्या सेक्रीशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को याद रखना क्योंकि इस पे भी सवाल पूछा गया है। इस पे भी एक अलग से सवाल पूछा गया था कि ये जो प्रोसेस होता है, जो लास्ट स्टेप होता है नेफ्रॉन का, वो क्या होता है। तो इसको आप ध्यान से देख लेना। इसके अंदर है कि urea, extra water and salts are secreted into tubule which opens up into the collecting duct and then go to ureter. मतलब कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये जो लास्ट है ना ट्यूबुलर सेक्रीशन, जितना भी वेस्ट जो बच जाता है ना, मतलब आपके ब्लड ने सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन कर लिया, अब ब्लड की जो वेसल थी, जो ब्लड वेन थी वो दूर चली गई, अब जितना भी वेस्ट है वो आपके यहाँ से निकल के एक ट्यूब की मदद से आपके डक्ट में पहुंच जाता है। जैसे कि आपको वापस से डायग्राम समझाता हूं, आप समझ पाओगे कि ट्यूबुलर सेक्रीशन है क्या। आपको वापस से एक बार डायग्राम दिखाता हूं, देखो ट्यूबुलर सेक्रीशन यहाँ हो रहा है। अब जितना भी जो वेस्ट था वो यहाँ पर आपके ट्यूब्यूल के अंदर आ जाता है और फिर वो नीचे चला जाता है और कहाँ पे, आपके कहाँ पे यूरेटर में पहुंच जाता है। ये होता है आपका नेफ्रॉन का काम। I hope आप समझ पाए हो, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है मैं समझ रहा हूं, बस आप तीन स्टेप याद रखोगे। सबसे पहला बोमन कैप्सूल, बोमन कैप्सूल में आया भाई ब्लड आया, ब्लड आया, ब्लड आया, ब्लड आया, जितनी भी इंप्योरिटीज थी बोमन कैप्सूल ने बोला भाई सब खींच लूंगा। पहला प्रोसेस फिल्ट्रेशन, सब कुछ खींच लिया। अब ब्लड ने बोला यार मेरा ग्लूकोज भी ले गया तू तो यार मेरे साथ गद्दारी कर दी, तो फिर मेरा ग्लूकोज मुझे वापस लौटा। तो क्या हुआ, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। अब जितना भी जो चीजें थी जो कि चली गई थी गलती से, उनको वापस से खींचा गया। कहाँ पे? यहाँ पे, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे सारी चीजों को वापस खींचा गया। अब ब्लड ने बोला ठीक है यार मुझे अपनी सारी चीजें मिल गई, अब मैं तो अपने रास्ते जा रहा हूँ। ब्लड निकल जाता है यहाँ से और ये बाहर निकल जाता है। बट जितनी भी इंप्योरिटीज होती हैं वो यहाँ पे पहुँच जाती हैं और वो ट्यूब्यूल की फॉर्मेट में कहाँ पे चली जाती हैं? यूरेटर में। यूरेटर से कहाँ जाती हैं? यूरिनरी ब्लैडर में। क्लियर है? तीन प्रोसेस याद रखनी है। तीनों प्रोसेस को अगर आपने लिख दिया, मैं बोलता हूँ एक नंबर नहीं काट सकता कोई आपके। याद रखना है तीनों प्रोसेस, रटो मत, मेरी बातों को समझो। अगर आपने कोशिश करी होगी ना समझने की जो मैंने आपको समझाया है, I don't think आपको कोई प्रॉब्लम आई होगी, क्योंकि ये उतना मुश्किल टॉपिक नहीं है जितना आपको लग रहा है, है ना। I hope समझ गए होगे। बस हाँ मुझे पता है वो थोड़ा सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन वाला थोड़ा आपको मुश्किल लगा हो, शायद टेबुलर सिक्रीशन वाला इंपॉर्टेंट लगाओ, पर कुछ हो नहीं रहा है। बहुत सिंपल स्टेप है, तीनों स्टेप बहुत डिटेल में आपको समझा दिए। फिर भी कोई डाउट बचता है तो बता दो फटाफट से, फटाफट से बता दो, फिर भी कोई डाउट बच रहा है तो बताओ भाई। ये था हमारा प्यारा प्यारा नेफ्रॉन। मैं आपको बता देता हूँ 90% लोग नेफ्रॉन को पढ़ के नहीं जाते एग्जाम के अंदर, बट ये पेपर में पूछा जा सकता है। मैं फिर से कह रहा हूँ, ये बार बार पूछा गया है नेफ्रॉन की वर्किंग। नेफ्रॉन की वर्किंग कितनी बार पूछी गई है, मतलब आप सोच भी नहीं सकते। ठीक है, बताओ कोई दिक्कत, कोई दिक्कत क्या? हाँ हाँ मुझे पता है दो घंटे से ऊपर हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको मैंने तीनों चीजें समझाई दी। आगे बढ़े, आगे बढ़े क्या? सारी चीजें क्लियर है क्या? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अब एक लास्ट चीज जो मुझे आपको बतानी है वो है डायलिसिस। डायलिसिस क्या होता है? देखो इसका कॉम्पिटेंसी बेस्ड में सवाल आ जाता है कि डायलिसिस क्या होता है। आप एक चीज समझ लेना कि बहुत बार क्या होता है ना, कुछ लोगों की किडनी काम करना बंद कर देती है, आपने सुना होगा किडनी फेलियर हो गया, तो उससे क्या होता है ना, किडनी के अंदर नेफ्रॉन्स काम नहीं करते तो किडनी फिल्ट्रेशन नहीं कर पाती। तो उस समय पर क्या होता है, एक डायलिसिस एक प्रोसेस होता है जिसमें कि आपका ब्लड लिया जाता है, आपके ब्लड को बाहर निकाला जाता है और क्या करते हैं ना, वो एक अलग से, एक अलग से मशीन होती है, उसके अंदर आपको ब्लड भेजते हैं और उस ब्लड को फिल्टर करते हैं और फिर वापस से आपके अंदर ब्लड डालते हैं। जिनकी किडनी फेल हो जाती है उनका ये प्रोसेस से निकलना पड़ता है। ठीक है, आपने सुना होगा किडनी फेलियर के अंदर डायलिसिस कराते हैं। डायलिसिस ये होता है बेसिकली कि भाई खून निकालेंगे, मशीन में डालेंगे और उस खून को वापस करेंगे। तो डायलिसिस का बस एक नॉर्मल सा प्रोसेस है, कोई भी पूछ लेता है डायलिसिस क्या होता है तो आप एक्सप्लेन कर पाओ, इसलिए मैंने आपको ये समझा दिया कि जितना भी वेस्ट होता है वो इस मशीन के थ्रू, इस मशीन के थ्रू उस वेस्ट को निकाला जाता है ब्लड से और ब्लड को वापस से डाला जाता है। ठीक है, ये एक आर्टिफिशियल किडनी की तरह काम करती है। I hope आपको सब कुछ क्लियर हो गया और यहाँ पर हम एक्सक्रीशन को भी खत्म कर चुके हैं और ये सारी चीजें मैंने आपको बताई दी हैं। अच्छा, एक लास्ट पॉइंट क्या बचा है, plant use different strategies for excretion of different products. हाँ, ये भी एक क्वेश्चन था जो कि पूछा गया था, तो मैंने सोचा इसको भी ऐड कर देता हूँ क्योंकि NCERT के अंदर ये है नहीं। देखो, एक सवाल पूछा गया था कि प्लांट्स जो होते हैं ना वो एक्सक्रीशन कैसे करते हैं, how plants excrete. तो उनकी डिफरेंट स्ट्रेटेजीज होती है। कौन कौन सी? सबसे पहले तो आपको पता ही है कि जो एक्सेस वाटर होता है वो ट्रांसपिरेशन की मदद से बाहर निकाल देते हैं, वो तो हमें पता ही है। उसके अलावा स्टोमेटा की मदद से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को भी निकाल देते हैं, ये भी हमें पता है। उसके अलावा कुछ और मेथड भी होते हैं, देखते हैं, आ जाओ।
ये ट्रांसपिरेशन वाला तो मैंने आपको बता ही दिया, एक मिनट, ये ट्रांसपिरेशन वाला तो मैंने आपको बता ही दिया और मैंने आपको ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का ही बता दिया। उसके अलावा क्या है, many plant waste products are stored in cellular vacuoles. Cellular vacuoles के अंदर भी बहुत सारे प्लांट अपने वेस्ट प्रोडक्ट को स्टोर कर लेते हैं और बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं जैसे कि लेटेक्स, रेजिन, गम्स। जैसे आपने देखा होगा ना, जो प्लांट होते हैं, आपने अगर कोई मोटा सा कोई पेड़ देखा हो उसके बाहर से गम टाइप का निकल रहा होता है, देखा है, तो उसका वो वेस्ट होता है, ठीक है, जिससे बहुत सारे वेस्ट से तो रबड़ भी बनाए जाते हैं, आपको शायद पता हो ना पता हो, बट ऐसे बहुत सारे वेस्ट होते हैं। तो जो प्लांट के वेस्ट होते हैं ना, वो बहुत जगहों पे यूज भी किए जाते हैं। तो ये चीज है कि जो प्लांट है उसके अलग-अलग वेज होते हैं अपने वेस्ट को एक्सक्रीट करने के लिए। पहला ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड, आपका दूसरा ट्रांसपिरेशन। कुछ प्लांट्स अपने वैक्यूल्स में भी स्टोर कर लेते हैं और कुछ प्लांट्स क्या करते हैं, इस प्रकार से अपने वेस्ट प्रोडक्ट को निकालते हैं, जैसे कि latex, resin, gums in form में। I hope ये क्लियर हो गया होगा। जल्दी बताएं, अरे बोलो यार, जल्दी बोलो। तो भाई अब बोलो फटाफट से, कितना है तुम्हारा जोश मीटर चैप्टर के एंडिंग में, बोलो यार। मजा आया दो घंटे से ऊपर का लेक्चर देख के, मुझे पता है तुम्हारी हालत हो गई, अरे भैया यार क्या कर दिया, क्या कर दिया, मजा आया नहीं आया बताओ, ये बताओ फटाफट से कमेंट के अंदर। अगर चैप्टर के एंड में भी तुम्हारा जोश कितना है वो मुझे पहले कमेंट में पहले बता दो कि भाई हंड्रेड में से अब कितना जोश है और पहले कितना जोश था, स्टार्टिंग से अब में कितना जोश में वेरिएंस आया वो बताओ यार जल्दी से, है ना, क्योंकि हमारा जोश तो कम होता नहीं है, हम तो ढाई ढाई तीन तीन घंटे भी ऐसे ही पढ़ाते हैं। आप अपना बताइए, आपका जोश कैसा, क्या आपको समझ आया? आया है तो अपने एक मित्र के साथ वीडियो को जरूर शेयर करना, अपने क्लास ग्रुप्स में डाल देना, इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल के टैग जरूर कर देना। I hope आपको कुछ ना कुछ यहाँ से सीखने को मिला होगा। और फिर भी कोई डाउट बच जाता है तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, वहां पे मैं आपके कमेंट्स वगैरह देखता रहता हूँ, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, देखना पॉसिबल नहीं है, बट वहां पर मैं आपके कमेंट्स देखता रहता हूँ, तो वो आप कर लेना। एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, पूरा हमने प्रोसेस पढ़ लिया स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, बट एक चीज जो है जो कि आपको करनी है वो है क्वेश्चन प्रैक्टिस। मैंने सारी चीजें आपको बता दी हैं, इवन जो इंपॉर्टेंट सवाल भी थे ना बीच बीच में, मैं उसको भी लेकर आया था, आपने नोट करा हो तो। इस चैप्टर से बाहर मैं आपको बता देता हूँ, जितना मैंने पढ़ा है ना, एक सवाल आपके पेपर में नहीं आएगा, बट फिर भी आप अगर कोई क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो, सैंपल पेपर वगैरह लगाते हो, या फिर कोई क्वेश्चन बैंक आपने ले रखी है, इवन हमारी बुक भी अगर आपने ले रखी है, तो आप थोड़े बहुत क्वेश्चन ट्राई कर लेना, आपको पता चल जाएगा कि यार Prashant bhaiya ने जो पढ़ाया बुक के अंदर भी वही है, जैसे आपको भी एक सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा। ठीक है, I hope आपको सीखने को मिला होगा। कैसा लगा आपको ये लेक्चर जरूर बताना, और आगे के लेक्चर भी बायो के आपको जल्दी देखने को मिलेंगे। लेक्चर का नाम कमेंट करना, अगला लेक्चर कौन सा चाहिए, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन चाहिए या कौन सा चाहिए, वो आपकी जिम्मेदारी। शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है Prashant, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Take care.